हेलो, जय CLC. मैं किशोर शेखावत, फैकल्टी फिजिक्स। आज हम रिवाइज NEET Physics 40 hours का नाइन्थ एपिसोड मान लीजिए या नाइन्थ पेपर वो अपन डिस्कस करेंगे, जिसमें elasticity, surface tension and fluid mechanics तीन Topic हैं। उनके जो NEET के सराउंडिंग के प्रश्न हैं या क्वेश्चन है उनको अपन डिस्कस करेंगे। आपको पता है कि अभी जैसे आपके 16 है या 17 या 19, अभी जो लेटेस्ट जो ईयर्स के पेपर हैं NEET के, यदि आप उनको देखेंगे तो ये जो Topic है इनसे आजकल बहुत अच्छी मात्रा में क्वेश्चन आ रहे हैं, इसलिए आप इनको कभी भी इग्नोर नहीं कर सकते। इनको ढंग से तैयार करना है और क्वेश्चन बड़े इजी आते हैं, तो आप गलत भी नहीं होने चाहिए। तो हम सारा प्रयास करेंगे कि कुछ जो आपके 45 क्वेश्चंस हैं उसके साथ साथ जो आसपास की थ्योरी है उसको भी हम समेटने का प्रयास करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं अपन इसका क्वेश्चन फर्स्ट पढ़ें। A beaker is filled with a liquid of density rho up to a height h. If the beaker is at rest then the mean pressure on the walls of the beaker is. Question आपका ये है ऐसा कि कोई बीकर है एक, और उस बीकर में मान लो यहां तक इसमें पानी भरा हुआ है, देखो लिक्विड मान लो, और उस लिक्विड की डेंसिटी कितनी है बच्चों, रो, और कितनी हाइट तक पानी भरा हुआ है, एच। तो अब जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर के अलावा प्रेशर, आप जानते हैं यहां प्रेशर कितना पी नोट है, यहां भी कितना पी नोट है, पर इसके अंदर जो है ना, यहां इस वाले पॉइंट पे आप देखो इसकी हाइट कितनी जीरो है, पर यहां इसकी हाइट कितनी होगी, डेप्थ, सॉरी यहां इसकी डेप्थ कितनी शून्य, यहां पे डेप्थ कितनी हो गई एच। तो अब एयर के एक्स्ट्रा जो प्रेशर है, यहां तो प्रेशर कितना है जीरो, बट इसके अंदर प्रेशर डिफरेंस इसकी तुलना में यहां देखो, अगर मैं पूछूं तो यहां कितना प्रेशर है, यह है पी नोट प्लस कितना रो जी एच, और इस तरफ कितना है पी नोट, तो डिफरेंस कितना हुआ, डिफरेंस कितना हुआ उसका अपन निकाले तो कितना ओनली रो जी एच आ गया। तो आप सोचे तो इन इस वाले पॉइंट पे जो प्रेशर का डिफरेंस है वो कितना रो जी एच। अब वो तो कैसा है, इस टॉप से बॉटम पे कंटिन्यूअसली कैसा एच के साथ बढ़ रहा है। तो एवरेज अपन निकालते हैं तो प्यारे बच्चों एवरेज जो इसका होगा पी एवरेज वो है जीरो प्लस कितना रो जी एच बाई टू।
क्योंकि ये कंटिन्यूअसली लीनियरली कैसा हो रहा है, बढ़ रहा है, इसलिए आप इसका उपयोग कर सकते हो। तो हमारे पास इसकी वैल्यू आगे कितनी है, रो जी एच बाई टू। ये फॉर्मूला हम सबको बहुत अच्छे से ध्यान रखना चाहिए। अगर मैं पूछता ना आपसे कि इसके बॉटम पे कितना प्रेशर है, वो तो रो जी एच है, क्योंकि वहां तो कांस्टेंट है वो रो जी एच, पर वाल पे ऊपर कितना जीरो था, नीचे कितना रो जी एच था, इसलिए एवरेज कितना हो जाएगा रो जी एच बाई टू। अब क्वेश्चन इसमें आते हैं, मान लो एक वाल का आपको दे दिया एरिया, अंदर का प्रेशर डिफरेंस मिल गया, इसका आपको मिल गया एरिया, तो पूछिए इसे फोर्स कितना है, तो आप इस प्रेशर डिफरेंस के क्या करोगे, उस एरिया से मल्टीप्लाई कर दोगे तो आपका आंसर और आ जाएगा। यानी बहुत अच्छे से याद कर लेंगे इसको, बहुत काम का एक फॉर्मूला भी है और अच्छा कॉन्सेप्ट भी है। और हमारा यहाँ पे आंसर कितना आ गया, हाफ रो जी एच। ओके, बढ़े अपन क्वेश्चन नंबर सेकंड में आ जाओ। क्वेश्चन सेकंड, इसमें आपसे पूछा है एक hydraulic lift is used to lift a car of mass 20 quintals. जानते हो एक क्विंटल कितना होता है, 100 KG. The cross section area of the lift on which the car is supported is 10 to power minus 1 meter square. What is the pressure on the smaller piston if both the pistons are at the small horizontal level? Small same horizontal level, small नहीं, ये क्या है, सेम हॉरिजॉन्टल लेवल। ओके, तो ये क्वेश्चन किस पे टिका हुआ है, ये पास्कल लॉ पे है। और पास्कल लॉ में आप जब पढ़ते हैं तो वहां पे दोनों के प्रेशर कैसे सेम रहते हैं, तो एक का प्रेशर आप निकालो, दूसरा अपने आप आ जाएगा। तो छोटे पिस्टन पर लगने वाला दाब निकालना है, प्रेशर कौन सा, पी स्मॉल, वो तो किसके बराबर है, पी जो लार्ज है बड़े वाला उसके बराबर है। तो कितना होगा प्रेशर, कितना, फोर्स अपॉन एरिया। तो फोर्स के रूप में वहां पे क्या दे रखा आपको, देखो एम जी अपॉन ए, बस। अब आप देखो उस पिस्टन पे, जो पिस्टन आपने यहाँ बना रखा हुआ है, इस पिस्टन में जो आपने वेट लगा रखा है, देखो भाई एम कितना बताओ मुझे, एम कितना है, 20 क्विंटल्स, इसका मतलब हो गया 20 इंटू हंड्रेड, ये तो मास ही हुआ, इंटू जी कितना, ये लो 10, अपॉन एरिया कितना है बच्चों, 10 की पावर माइनस का 1, ये लो 10 की पावर माइनस का 1। तो अब इसमें आपका आंसर कितना है वो चेक कर लो, तो एक तो पावर यहां से माइनस से प्लस 1 2 3 4 5, तो आपका आंसर कितना हुआ 2 into ten to power 5 newton per metre square, that is the right answer. और ये ऑप्शन कौन सा हुआ देखो, सेकंड। बोलो, पास्कल के नियम का सामान्य रूप है, तो इसको ऐसे कर लेंगे। और इस क्वेश्चन पूछे जाते हैं, और एनसीईआरटी में भी ये Topic बहुत अच्छे से दे रखा है, थोड़ा वहां से भी आप इसको डिस्कस करें, पढ़ें। आइए question number third, with the rise in temperature the viscosity for, तो ताप में परिवर्तन से विस्कोसिटी किस प्रकार से चेंज होती है वो आपको बतानी है। एक तो आप ये ध्यान रखें हमेशा कि चाहे विस्कोसिटी है, चाहे Surface Tension है, चाहे प्रेशर है, ये सब जो चीजें हैं या Elasticity है, ये सब के सब इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस के कारण डेवलप होते हैं। और उनमें भी मेनली कौन सा फोर्स, कोहेसिव फोर्स, जो जानते हैं कैसा आपका अट्रैक्शन के नेचर का होता है। तो जो विस्कोसिटी है ना बच्चों, विस्कोसिटी ये किस कारण से है? ड्यू टू कोहेसिव फोर्स। ये कोहेसिव फोर्स, और कोहेसिव फोर्स कैसा होता है? वन अपॉन आर की पावर सेवन के अनुसार होता है। कोहेसिव फोर्स है वो जो आपके, जिस भी आप लिक्विड में लेते हैं उसके जो इंटर एटॉमिक डिस्टेंस है उसकी पावर सेवन के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। अब आप ये जानते हो कि ताप की वृद्धि करने पर अगर आप टेम्परेचर को इंक्रीज करते हो तो लिक्विड के मॉलिक्यूल दूर जाएँगे और ऐसे करने से आर क्या होगी, इंक्रीज होगी, और आर के इंक्रीज होने पे कोहेसिव फोर्स घटेगा और विस्कोसिटी भी घट जाएगी। तो इससे देखो आर के बढ़ने से कोहेसिव फोर्स क्या हुआ, डिक्रीज, और ऐसे में विस्कोसिटी भी क्या हो जाएगी, डिक्रीज। तो आपका आंसर क्या रहेगा द्रवों के लिए, लिक्विड के लिए। अच्छा, इसमें क्वेश्चन दोनों पूछा क्या, देखो गैसेस का भी इन्वॉल्वमेंट है और लिक्विड का भी है। बहुत बहुत शानदार क्वेश्चन देखो आप। तो विस्कोसिटी का तो किस कारण से, due to cohesive force, but जो गैसेस है बच्चों, गैसेस में जो विस्कोसिटी है या गैस के फ्लो में जो बैरियर है वो होता है ड्यू टू डिफ्यूजन। जब गैस फ्लो करती हैं तो गैस के मॉलिक्यूल जो है उनके आपस में टकरे होती हैं, टक्कर जो होंगी वहाँ पर, तो गैसेज जो है ना बच्चों उनकी विस्कोसिटी, उसकी जो विस्कोसिटी है गैसेज की विस्कोसिटी, यानी इसको ऐसे कर दूँ मैं, विस्कोसिटी ऑफ गैसेज, इसको मैं वी से सिंबल ले रहा हूँ, विस्कोसिटी ऑफ गैसेज, ये किस पे डिपेंड कर रही है, ध्यान दें आप, ये कर रही है डिफ्यूजन के, और रेट ऑफ डिफ्यूजन है वो किसके, किस पे डिपेंड करता है, जो गैस के मॉलिक्यूल है उनकी VRMS, root mean square velocity पे। और ये किस पे डिपेंड करती है आप जानते हो, ये अगर मैं किसी मॉलिक्यूल की स्पीड लेता हूँ तो कितना आप जानते हो, three K T by small M. Small M यहाँ पे किसी एक गैस के मॉलिक्यूल का मास है, टी यहाँ पे टेम्परेचर है, तो अगर टी को मैं बढ़ाता हूँ तो आरएमएस स्पीड बढ़ेगी और मॉलिक्यूल तेज चलेंगे, टक्करों की संख्या बढ़ जाएगी, तो प्रोबेबिलिटी ऑफ कोलिजन के इंक्रीज होने से क्या होगा, विस्कोसिटी बढ़ जाएगी। तो बिल्कुल बहुत प्यारा प्रश्न है कि विस्कोसिटी किसका करेक्टर है, फ्लूइड का है। फ्लूइड में कौन कौन आता है, लिक्विड और गैसेस, जिसमें आपको ध्यान रहा, ध्यान चला इसमें कि जो लिक्विड है उनकी जो विस्कोसिटी है तो उसमें तो आर, ताप को बढ़ाया तो आर बढ़ गया तो विस्कोसिटी घट जाएगी, और गैसेस में क्या होगा, ताप के बढ़ने से वीआरएमएस क्या होगा, इंक्रीज, और उससे विस्कोसिटी बढ़ जाएगी। तो आंसर देखें आप, गैसों के लिए बढ़ती है, द्रवों के लिए घटती है। तो ये आपका सेकंड राइट आंसर है। मेरे हिसाब से इसका थ्योरेटिकल व्यू जो है वो आपको सही से समझ में आ गया होगा। ओके, बढ़ते अपन क्वेश्चन नंबर फोर में आ जाओ। A small raindrop falls from rest through a height h in air. The viscosity, sorry, the velocity of the rain drop becomes constant after falling a large height h. This is called the terminal velocity, which is. तो बारिश की छोटी बूंद है वो h ऊंचाई से गिरने के पश्चात नियत वेग से गिर रही है, जिसको अपन सीमांत वेग कहते हैं। तो ध्यान दे भाई, इस पे क्वेश्चन आते हैं, या तो खुद फॉर्मूले पे पूछेंगे कोई आपसे, या कोई मिक्सिंग ऑफ ड्रॉप्स है उसका पूछेंगे, पर क्वेश्चन इस पे पूछा जाता ही रहता है। तो मान लो ये कोई ड्रॉप है एक, इसको अपने किसी विस्कोसिटी, विस्को जो आपका एक श्यान माध्यम है, विस्कस मीडियम है, उसमें आपने इसको ड्रॉप किया। अब विस्कस मीडियम में ड्रॉप करेंगे तो इस पे नीचे फोर्स कौन सा एमजी लग रहा है, ऊपर फोर्स कौन सा आपका इस पे अपथ्रस्ट फोर्स लग गया। फिर विस्कस मीडियम है तो उस पे बायोन्सी फोर्स के साथ साथ आपका एक श्यान बल भी लग गया, सिक्स पाई नीटा आरवीटी लग गया। अब वो फोर्स कैसा, वेलोसिटी डिपेंडेंट है। फिर ये मान लो काफी हाइट, काफी हाइट गिरने के पश्चात जो नीचे का फोर्स आपका mg है और ऊपर का फोर्स कौन सा आपका एम डैश जी और प्लस कौन सा उस कंडीशन में six pi eta R into V T, ये सारे फोर्स जो हैं नीचे वाले और ऊपर वालों का सम आपस में जब इक्वल हो जाता है तो हम क्या कहते हैं कि उस समय ये जो ड्रॉप है वो एक टर्मिनल स्पीड से नीचे की तरफ मोशन करना शुरू कर देती है। ध्यान देना, यहाँ पे इसकी टर्मिनल स्पीड जो है वो बहुत हाइट से गिरने के बाद इसको मिलती है, यानी काफी डिस्टेंस कवर करने के पश्चात मिलती है। पर जब इसकी अपन करते हैं कैलकुलेशन तो जो वीटी है बच्चों, वीटी यानी वेग, वी का मतलब हम, वी वीटी, इसका फॉर्मूला बना रखा है सब लोगों ने, याद भी कर रखा होगा। तो वीटी मतलब वी मतलब हम, हम मतलब दोनों, हम दोनों, तो क्या हुआ दोनों, दो नो, ऐसे इसको याद कर लें, दो नो। फिर ये रो माइनस का सिग्मा इंटू कौन सा आर स्क्वायर अपॉन कितना, ये ईटा इंटू जी, ये इस तरह का फॉर्मूला होता है। दोनों ऐसे याद रहता है। फिर इसकी डेंसिटी है वो बॉडी की माइनस कौन सा जो लिक्विड था उसकी, और फिर या जो मीडियम था उसकी into R square into G, इसका सिंपल फॉर्मूला है। हल्का सा कुछ ध्यान होता है तो याद आपका रहता है। अब आप सोचो कि जो वीटी है, क्या ये वीटी एच पे डिपेंड कर रही है क्या नहीं कर रही? पर ध्यान देना बहुत अधिक ऊंचाई से गिरने के बाद ये इसको मिला है, बट एच पे डिपेंड नहीं करेगा। ये बात अच्छे से आपको ध्यान रखनी है। तो आपका देखो इसमें आंसर क्या आएगा कि ये एच पे almost independent to H, H पर निर्भर नहीं करती है। बहुत प्यारा प्रश्न है, एच के कारण ही प्राप्त होती है परंतु एच पर डिपेंड नहीं करती है। आइए क्वेश्चन नंबर फाइव, पढ़ें क्वेश्चन को, क्या है? A wire suspended vertically from one end is stretched by attaching a weight of 100 newton to the lower end. The weight stretches the wire by 5 millimeter. How much energy is gained by the wire? तो ये तो बहुत प्यारा प्रश्न है। देखो आपने सामान्य से एक कहानी के आधार पे प्रश्न देखो, ये कोई वायर है, अभी ये अपनी नेचुरल लेंथ पे है और आपने इस पे कोई फोर्स अप्लाई करा, तो फोर्स अप्लाई करने पर, फोर्स एफ अप्लाई करने पर इसकी लेंथ कितनी, डेल्टा एल बढ़ गई। फोर्स कैसा, कांस्टेंट है। अब कांस्टेंट फोर्स है, उसने कितना वर्क डन करा है, तो डिस्प्लेसमेंट यहाँ जीरो से कितना डेल्टा एल तक इंक्रीज हुआ ना, तो अपन इसको एवरेज के रूप में फाइंड कर सकते हैं। और वो कितना आएगा देखो, आप इसका आंसर निकालेंगे तो चेक करें, जो इसका अपन सिंपल लिखेंगे डब्ल्यू, वो है कितना बच्चों, वन बाई टू इंटू कितना F into delta L. Okay, तो इससे बहुत आराम से आप इस प्रश्न का आंसर दे सकते हो। देखो अब सुनो, वन बाई टू इंटू F अपन ने कितना अप्लाई कर रखा है बताओ मुझे, ये है हंड्रेड न्यूटन, येलो साहब हंड्रेड इंटू, अब इसमें लंबाई कितनी बड़ी देखो पांच मिलीमीटर, पर यह है किसमें, मिलीमीटर में है, इसको चेंज करना पड़ेगा, तो कर दो फाइव इंटू कितना, टेन टू पावर माइनस का three, five into ten to power minus three. अब इसको सिर्फ सॉल्व करना है, सॉल्व कर दो। अब देखो, अब यहां जो इसकी इक्वेशन है ना, जैसे मैं इसको चलो यहां कर दूं सॉल्व, उड़ाऊं इसको यहां से, कितना हुआ 2.5 और उससे पावर क्या माइनस का तीन है, ये हंड्रेड कितना है, ओके। तो इससे अपन सॉल्व करेंगे तो मेरे हिसाब से आपको साफ साफ दिख रहा है point two five, point two five joule, ये इसका राइट आंसर आ रहा है। देखो हो गया ना। अब यहां देखो कई बार क्या होता है कि आप जैसे एफ के स्थान पे आपने मान लो कोई एमजी वेट लटका दिया, तो बस इसमें क्या कर दोगे हाफ, ये आपका एमजी इंटू डेल्टा एल, ये आता किससे, आपने पढ़ा था ना उसमें डब्ल्यू कितना, हाफ इंटू कौन सा स्ट्रेस इंटू स्ट्रेन इंटू कौन सा वॉल्यूम, उसी को कन्वर्ट करने के पश्चात ये फॉर्मूला आता है। तो छोटे रूप में आपको ये ध्यान रखना ही चाहिए। ओके, बढ़े आगे। तो आओ साहब क्वेश्चन नंबर सिक्स, सिक्स आपसे क्या बोल रहा है कि एक प्रत्यास्थ तार पर भार बढ़ाने से उसके व्यवहार में होने वाले परिवर्तन को आरेख में दर्शाया गया है। निम्न से कौन सी अवस्था को तार के प्रवाह की प्रारंभिक अवस्था कहेंगे? प्रश्न देखें आप, Behaviour of an elastic wire under external increasing load is shown in the graph. Which of the following state represent the initial state of flowing? इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि अगर आप देखो यहाँ ग्राफ है किसमें, स्ट्रेस और स्ट्रेन में है। स्ट्रेस बढ़ा रहे हैं अपन और स्ट्रेन को देख रहे हैं। आप ध्यान दें कि सी पॉइंट तक, सी पॉइंट तक स्ट्रेस को बढ़ाया तो स्ट्रेन बढ़ी, परंतु सी पॉइंट के बाद, सी पॉइंट के बाद स्ट्रेस के कम होने पर भी क्या हो रहा है, स्ट्रेन बढ़ रहा है। इसको हम कहते हैं initiation of flowing of wire. तो स्टार्ट कहां से वैसे हो रहा है, सी से, इनिशिएशन पॉइंट यहीं से है, बट आगे बिल्कुल अब यानी एक कंडीशन ऐसी भी आएगी इसके बाद में कि आप वेट को हटा भी दोगे ना तो भी इसकी लेंथ है वो बढ़ना शुरू हो जाएगी, और उसको हम कहते हैं द्रव की तरह बहना। सॉलिड जस्ट वांट्स या starts flowing as a fluid, वो ऐसे फ्लो कर देगा। पर आपको तो यहां पूछा है कि तार के प्रवाह की आरंभिक अवस्था कौन सी है, वो कौन सी आपकी सी के बाद है, तो उसको सी के बाद आप कर लेंगे तो आंसर आप कौन सा हुआ, सी डी, ये आपकी इनिशियल स्टेज कहलाएगी। ओके, आगे क्वेश्चन सेवन, एक ठोस के टुकड़े का वायु में भार 120 ग्राम, पानी में कितना 80 ग्राम और किसी द्रव में कितना 60 ग्राम है, तब ठोस तथा द्रव के आपेक्षिक घनत्व क्रमशः कितने हैं। ये प्रश्न जो है ना, या इस प्रश्न के आसपास की जो थ्योरी है वो प्यारे बच्चों बहुत ही अच्छे से आप एग्जाम में जब जाओ लास्ट दिन भी आप उसको याद करके जाना, ढंग से इस पे काम कर जाना, क्योंकि इस पे क्वेश्चंस बनते हैं और क्या कि भूलने की इसमें थोड़ी सी गलती रहती है, हम भूल जाते हैं। तो देखो इसको अपन थोड़ा सीखते हैं प्रश्न को, पेज खाली कर लूं मैं इसके लिए। जैसे मान लो आप पढ़ते हो कि एक कोई बॉडी है, उसका वायु में भार कितना डब्ल्यू है, मैं लिख रहा हूं किसी वस्तु का वायु भार, वायु में भार वो है डब्ल्यू, और किसी द्रव्य में, या चलो मैं इसको ले लेता हूं पानी में, उसको मैं कह रहा हूं डब्ल्यू डैश, वायु में कितना है डब्ल्यू और पानी मान लीजिए कितना में है डब्ल्यू डैश। अच्छा पानी में कैसे होगा, तो इसको देखो, मान लो अपने पास ही कोई एक कंटेनर है और इस कंटेनर में हमने, इस कंटेनर में हमने मान लो यहां तक कोई लिक्विड भरा हुआ है और ये कोई मान लो एक ब्लॉक है, इसको अपन ने पूरी तरह से लिक्विड में या पानी में डुबो दिया, इसका नीचे वेट कितना W था, फिर इस पे लगा एक बायंसी फोर्स, अपथ्रस्ट फोर्स कितना B। अब इसका नेट जो फोर्स है वो कितना है, ये बड़ा वो छोटा फोर्स है। हो सकता है अगर इसकी डेंसिटी के साथ ज्यादा हो लिक्विड की तो बायंसी फोर्स बड़ा हो सकता है पूरे डूबे होने के केस में, कोई समस्या नहीं। पर नॉर्मली मैं बात कर रहा हूं तो W बड़ा है ये छोटा है, तो इस केस में जो नया इसका वेट है वो कितना है, W माइनस का B है, W माइनस B। और इसको फिर अपन पूरा ढंग से लिखने के बाद फाइंड करते हैं तो अच्छे से आपको ध्यान होगा कि W डैश जो होता है वो कितना है, W इंटू कितना वन माइनस कितना वन अपॉन आर। आर यहाँ पे बच्चों क्या होती है, ये बहुत अच्छे से ध्यान कर लेना आप। और एस इसी से देखो अपन निकालते हैं effective gravitational acceleration in a viscous liquid, और वो कितना जी डैश इक्वल टू आपका हो गया जी, बदलेंगे अपन M G M dash M into G dash, तो इसी से एम तो कट जाएगा, हमारे पास वैल्यू है वन माइनस कितना वन अपॉन स्मॉल आर। एक तो आपको ये फॉर्मूला बड़े अच्छे से याद रहना चाहिए, बात ध्यान होगी ना कि लिक्विड में ड्रॉप करने के पश्चात जो पहले उसका वेट कितना W था, पानी या लिक्विड में कितना W डैश हो गया है, कितना W माइनस बी। अब इसमें देखो जो अपने जो फॉर्मूले बने आपके ये, तो मैं उससे बाद में बात कर रहा हूं कि W डैश हमारे पास कितना है, W माइनस का कितना one upon R. Okay, R हमारे पास क्या है, इसको हम कहते हैं रिलेटिव डेंसिटी। किसकी, जो ये बॉडी है उसका इस लिक्विड के रेस्पेक्ट में है, जो भी लिक्विड है, मान लो अपन इसको पानी लेंगे तो पानी के सापेक्ष हो जाएगा, और लेकिन लिक्विड तो उसके रेस्पेक्ट में हो जाएगा, कोई इश्यू नहीं है। अच्छा जी, अब इसी में देखो अगर मैं यहां पर इस जो पहले वाला फॉर्मूला है इसको ऐसे लिखूं, W माइनस कौन सा W अपॉन कितना स्मॉल आर, चलेगा। और अगर इस वाले पार्ट को इधर ले आऊं और फिर इससे मैं आर की वैल्यू फाइंड करूं तो ध्यान देना इसमें मेरे पास वैल्यू कितनी आएगी, मैं इसको लिख रहा हूं यहां पर व्यवहार W upon small R is equal to हमारे पास वैल्यू आई, या ऐसा अपन क्यों करे, चलो ले लेता हूं ऐसे, और ये हमारे पास इसको इधर लेके आ रहा हूं, इसको इधर ले रहा हूं, तो W माइनस कौन सा W डैश। अब इससे अपन स्मॉल आर निकालेंगे तो वो क्या W अपॉन कितना W माइनस का W डैश। बहुत बढ़िया, आर हमारे पास कितना आया, W अपॉन कितना W माइनस W डैश। फिर कह रहा हूं बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें थोड़ा समय देकर के अच्छे से ध्यान कर लो कि लिक्विड में ड्रॉप करने के पश्चात जो इसका इफेक्टिव वेट होता है या इफेक्टिव जी होता है वो हमारा इस तरह से होता है। फिर अपन इसमें ज्ञात करते हो, ध्यान दे लें, डब्ल्यू वायु में बाहर था, ये किसी लिक्विड में बाहर है जो दे रखा होगा उस हिसाब से। इसको अपन ने कन्वर्ट करते हुए यहां से निकाला मैंने स्मॉल are, तो कितना डब्ल्यू अपॉन दिस आ गया। ये लो साहब, अब ये जो फॉर्मूला है ये आपको हमेशा याद रखना है, बहुत ही काम का है। अब इससे अपन एक दो फॉर्मूले और बनाएंगे, फिर उसको अपन क्वेश्चंस करने में काम में लेंगे। ध्यान दो, यदि मान लो मैं इसको डुबोता हूं किसमें, पानी में, तो आर किसमें आया, आर होगा बॉडी का वाटर के रेस्पेक्ट में, यानी क्या बना, रो बॉडी अपॉन कौन सा रो वाटर इज इक्वल टू, यहां है डब्ल्यू अपॉन कौन सा डब्ल्यू माइनस का डब्ल्यू डैश। ध्यान देना इस फॉर्मूले में डब्ल्यू क्या है, वस्तु का वायु भार, वस्तु का वायु भार, ये किसमें, वस्तु का पानी में भार, वस्तु का पानी में भार। ओके, अब ये मान लो इक्वेशन कौन सी फर्स्ट है। अब मैं क्या करता हूं, इसमें पानी के स्थान पे कोई डाल दूं लिक्विड। एक तो ये सीधा क्वेश्चन काम का है, इस पे प्रश्न आपके आते हैं, डायरेक्ट आते हैं, आपसे आर पूछेंगे कि एक वस्तु को जब वायु में तोला जाता है तो उसका वेट इतना है, पानी में इसका इतना है, तो बॉडी की रिलेटिव डेंसिटी कितना है, उसका विशिष्ट गुरुत्व कितना है। तो आप जानते हैं रिलेटिव डेंसिटी और विशिष्ट गुरुत्व है सिमिलर टर्म, टर्म होती है, तो वो हमारे को इससे मिल जाएंगी। अच्छा ठीक है, एक काम हो गया। दूसरा, अब मैं कह रहा हूं कि मैं इसमें यहाँ जो पानी था, वाटर था, उसको हटा करके क्या लगा दूं, यहाँ पे कोई लिक्विड, कोई द्रव डाल दूं। उस केस में फिर अपन इसको काम में लेंगे। तो ये आर क्या हो गया, बॉडी का किसके लिक्विड के रेस्पेक्ट में, उस केस में मैं लिखूंगा रो बॉडी अपॉन कौन सा रो लिक्विड, और फिर इससे हमारा फॉर्मूला क्या बना, देखो ये है W अपॉन W माइनस कौन सा डब्ल्यू डबल डैश। ध्यान दें अच्छे से, ये तो पुनः वही है, वायु का वायु में बाहर है, ये किसमें वायु में बाहर, ये किसमें है उस लिक्विड में बाहर आ गया। तो अगर ये पूछे ना बॉडी का लिक्विड के सापेक्ष, कोई समस्या नहीं, अपन इस तरह से फाइंड कर लेंगे। ये आपका हो गया क्वेश्चन सेकंड। पर प्रश्न आपसे क्या पूछेंगे कि लिक्विड का पानी के सापेक्ष क्या डेंसिटी है, लिक्विड की पूछेंगे आपको विशिष्ट गुरुत्व की वैल्यू, तब आप क्या कर पाएंगे। तब देखो अगर मैं इसमें इक्वेशन जो वन है इसमें टू से कर दूं डिवाइड, अब इन दोनों को अपन डिवाइड करेंगे तो इसमें इसको डिवाइड करने पर देखो रो बॉडी है, आप यहीं से इसको चेक करें, अगर रो बॉडी मैं ओनली वन में टू का भाग दे रहा हूं तो इससे ये कैंसिल, तो रो एल तो चला ऊपर, रो वाटर हो गया नीचे, तो हमारे पास है रो कौन सा भाई लिक्विड अपॉन कौन सा रो वाटर आ गया, इज इक्वल टू, जब इनका इसमें भाग देंगे तो ये वाला इससे कैंसिल, ये तो नीचे रहेगा ऊपर चला गया, ये है W माइनस कौन सा W डैश अपॉन कौन सा W माइनस W डैश। अब ये आपका बहुत ही शानदार फॉर्मूला तैयार हो चुका है, इक्वेशन थर्ड। और तीनों ही फॉर्मूले काम के हैं, तीनों नहीं चार फॉर्मूले बन गए यहां से, एक तो ये वाला और तीन हमारे पास ये बन गए।
अगर बस याद कौन सा याद अपने को इसी से कन्वर्जन करना आपको आना चाहिए। बहुत से फॉर्म रटने नहीं है, रट लो तो बहुत अच्छी बात है, पर नहीं कर पाओ ना तो आप इससे इसी फॉर्मूले से उनको कन्वर्ट करना सीख लें, ठीक है। अब सुनो, ये किसमें, तो लिक्विड में है ना, ध्यान दे भाई, ये लिक्विड में है तो क्या देखो, ये रो किसमें, ये सॉरी ये वायु में बाहर माइनस किसमें, लिक्विड में, और ये वाटर में है तो ये किसका बाहर वाटर का, सॉरी वायु में और वाटर में, रो लिक्विड अपॉन रो हमारे पास कौन सा वाटर है, और इसी को हमने क्या नाम दे रखा है बच्चों, यही हमारे पास है आर, इसका लिक्विड का वाटर के सापेक्ष। तो प्रश्न में क्या पूछा जा रहा है उसको ढंग से पढ़ें, उसके बाद क्वेश्चन करें। अब अपन आते हैं क्वेश्चन में, बैक आओ। देखो एक क्वेश्चन है, एक सॉलिड के का वायु वेट कितना 120 है और पानी में कितना 80, लिक्विड में कितना 60, तो ठोस तथा द्रव का आपेक्षिक घनत्व ज्ञात कीजिए। पहले ठोस का निकालना है और फिर निकालना है किसका, लिक्विड का। अच्छा, अब इसमें ये तो देखा नहीं ना किसके सापेक्ष है, जब कुछ ना दे रखा हो तो निश्चित रूप से पानी के सापेक्ष है। ओके, सबसे पहले बात करता हूं किसमें, रो ठोस का, तो ध्यान दो भाई, और वो भी कौन सा विशिष्ट गुरुत्व आर, आर मुझे निकालना है किसका, देखो सॉलिड ये बॉडी का, बॉडी का वाटर के रेस्पेक्ट में। तो अपन ने पढ़ा था अभी इसका फॉर्मूला कौन सा लगाऊं, देखो बॉडी का वाटर के रेस्पेक्ट में, तो रो आपका weight in air upon weight in air minus कौन सा, वेट इन वाटर, बस। तो लगा दो फॉर्मूला, बोलो साहब कितना था इसका, ये 120 अपॉन 120 माइनस माइनस ठोस का, बोलो साहब पानी में बाहर कितना था 80, ये लो 80 कर दो इसको, सॉल्व करो, ये हमारे पास आए 120 अपॉन कितना 40, तो कितना 3 आ गया। तो सॉलिड का पानी के सापेक्ष जो घनत्व है वो कितना 3 है, उसको हम कहते हैं इसका विशिष्ट गुरुत्व है या आपेक्षिक घनत्व है। ओके, एक काम हो गया। फिर पूछा है द्रव्य का आपेक्षिक घनत्व है लिक्विड का, लिक्विड का वो भी किसके सापेक्ष, पानी के सापेक्ष। ध्यान सुन लो, ये नहीं है कि बॉडी का पूछा लिक्विड के सापेक्ष, नहीं, किसका पूछा है, पूछा है लिक्विड का वाटर के सापेक्ष, तो आपको ये लगाना है। इसमें बता दूं आप उसको कि ये ये क्वेश्चन जब आएगा तुरंत आपको लगाना है। ऊपर है क्या सिंपल सा, पूछे लिक्विड का ना, तो किसका पहले वायु में बाहर माइनस किसमें लिक्विड का, अपॉन कौन सा वायु में माइनस कौन सा वाटर का। ओके, तो सीधा मैं इसका आंसर यहां से देखो निकालूं तो इसी वैल्यू पुट कराऊं, देखो 120 माइनस डब्ल्यू डबल डैश किसमें था बोलो भाई, दूसरे वाले में किसमें, द्रव्य में 60, ये लो 60 अपॉन कितना बच्चों 120 माइनस 80, तो कितना 60 अपॉन 40, तो three by two, three by two. तो आंसर कौन सा आपका 3, और दूसरा यहां से मिला अपने को थ्री बाई टू। तो आप देखो अच्छे से कितना प्यारा प्रश्न है ये, सारी पूरी की पूरी थ्योरी को जो कि आपके NEET में इंपॉर्टेंट है उसको समेटते हुए प्रश्न आया। तो आपका आंसर कौन सा आया देखो थर्ड। बढ़े आगे, ओके।
क्वेश्चन एट, जल की दो एक जैसी बूंदे वायु में एक सेंटीमीटर पर सेकंड से नीचे की कांस्टेंट वेग से नीचे गिर रही है। यदि बूंदे आपस में मिक्स होकर के एक लार्ज ड्रॉप बना लें तो उस कंडीशन में जो बिग ड्रॉप है उसकी टर्मिनल वेलोसिटी कितनी है वो आपको बतानी है, समझे? तो अभी अपन कुछ पीछे पढ़ के आए देखो, और मैंने आपसे कहा भी था कि क्वेश्चंस में आते रहते हैं। तो वीटी तुरंत ध्यान दो, वीटी मतलब वेग, मतलब हम दोनों, हम दोनों, दो नो, दो का मतलब इसमें डिफरेंस किसका, रो माइनस कौन सा सिग्मा, फिर आर का भी कितना स्क्वायर इंटू जी अपॉन कितना ईटा, ये इसका फॉर्मूला होता है। तो आप यहां से सीखेंगे वीटी आर के स्क्वायर के प्रोपोर्शनल है। जो सीमांत वेग है वो जो ड्रॉप है उसकी रेडियस के स्क्वायर के प्रोपोर्शनल है, सही बात है। अच्छा अब सुनो, क्योंकि अब ये अपने को दे रखा था कि एक ड्रॉप पहले है, दो ड्रॉप थी अलग अलग, इसकी स्पीड कितनी है वीटी दे रखी है अपने को, इसकी स्पीड कितनी है वीटी ये भी दे रखी है, पर जैसे ही कुछ दूरी पे आ रही है उसके बाद दोनों ड्रॉप है आपस में मिक्स हो गई, और मिक्स होते मान लो इसकी रेडियस कितनी स्मॉल are थी और इसके मिक्स होने के बाद कितनी कैपिटल आर हो गई, फिर ये मूव कर रही है तो इसकी ये बन गई वीटी डैश, और हमें इस वीटी डैश का वैल्यू फाइंड करना है, हमें वीटी डैश का वैल्यू फाइंड करना है, कर सकते हैं आराम से। अब क्या करना है, सिर्फ डिपेंड कर रहा है कि बाकी सब तो कांस्टेंट है, हमने कोई डेंसिटी में चेंज नहीं करा, जी उतना ही है, वही मीडियम है, इसका मतलब सिर्फ और सिर्फ वीटी किस पे डिपेंड कर रहा है, रेडियस पे जो बढ़ चुकी है। और ये आर कितनी है, अगर आप जानते हो वॉल्यूम यहाँ पे कंजर्व होता है, मिक्सिंग ऑफ ड्रॉप्स आपने पढ़ा है, तो आर वैसे होता है कितना, एन की power one by three into small R. आपको क्या चाहिएगा स्क्वायर, तो कर दो इसका स्क्वायर, लो एन स्क्वायर आर स्क्वायर, बस इतना तो काम है। अब डिपेंडेंस का खेल है, यहाँ वीटी था कैसा आर स्क्वायर के प्रोपोर्शनल, तो अब इससे अपन क्वेश्चन करेंगे तो देखो वीटी आर के स्क्वायर के प्रोपोर्शनल, मैं लिखूं इसको वीटी अपॉन वीटी। मैंने आपको सिखाया था कल कैसे इसमें वन और टू को बदलना होता है। ये लो साहब, ये आर डैश अपॉन कर दूं यहाँ पे आर, सॉरी ये आर अपॉन आर, अभी तो ऐसे करता हूं, इसकी पावर की दो थी, बस पहले इतना कर लिया करो आप, पहले अपने दिमाग को मतलब पहले ऐसे है किस रूप में था, जहां था प्रपोर्शनल उसको कर दो इक्वल, और वीटी था ना उसको अपॉन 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 डाउन जो लिख दो उसको ऐसे। अब इसमें वन टू में बदल लो, जैसे मैं करता हूं वीटी डैश, तो डैश तो डैश ही आएगा ना बेटे, और सिंपल सिंपल आएगा, तो ये लो आर डैश बन गया। इस आर डैश को अपन ने क्या मान रखा है, इसको अपन ने मान रखा है कैपिटल आर मान रखा है, या इसको आर डैश मान लो, इसको चलो आर डैश कर दो, तो आर डैश कितना देखो आया, एन की power one by three into small R, ये तो बनाना, चलो इसको रख दो यहां पर, तो चलो देखो भाई यह n की power one by three into small r upon कितना स्मॉल r, और इसकी पावर कितना है बच्चों टू, r से r कैंसिल हो गया, तो n की पावर वन बाई थ्री का स्क्वायर, तो ये हो गया देखो n की पावर दो बटा तीन। बस अब इस वीटी को उससे मल्टीप्लाई कर दो, तो इससे हमारे पास जो नया वीटी डैश आएगा वो है कितना, n की पावर दो, और ड्रॉप्स कितनी दो थी ना, तो दो की पावर कितना दो बटा तीन, बस, और इंटू वीटी, और पहले इसका सीमांत वेग कितना था एक सेंटीमीटर पर सेकंड, तो इसको आप क्या करो एक से मल्टीप्लाई कर दो, तो आपका आंसर आ गया दो की पावर दो बटा तीन सेंटीमीटर पर सेकंड। ये इसका बिल्कुल राइट आंसर है। चार ड्रॉप है, दस है, बीस है, कोई फर्क नहीं पड़ता, पर इसी रूप प्रश्न पूछा हुआ है, बहुत अच्छे से देख लें भी, कोई समस्या नहीं है, वीटी पे डिपेंड कर रहा था तो हो गया आंसर। तो इसका आंसर क्या लिखे बताओ, दो की पावर दो बटा तीन सेंटीमीटर पर सेकेंड। इसको अपन चाहें तो ये दो का स्क्वायर यानी चार की पावर एक बटा तीन भी अपन कर सकते हैं, जो भी है ऑप्शन इनमें से कोई सही आएगा तो आंसर आप कौन सा हुआ, थर्ड। ओके, अब बढ़ते हैं अपन क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाओ। नाइन क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, चर अनुप्रस्थ यानी water is flowing through a horizontal tube of variable cross section as shown in the figure. The area of cross section at the inlet and outlet is four meter, four millimeter square and 1 millimeter square respectively. If 1 ml of water enters per second through the inlet, the speeds of the water in meter per second at the inlet and outlet are. यानी क्वेश्चन इस तरह से है भी, एक तो आपको हमेशा ध्यान रखना चाहिए इसमें, और बिल्कुल बेसिक नॉलेज जो व्यवहारिक ज्ञान है वो भी होना चाहिए कि इस प्रकार की पाइप में अगर पानी इंटर करके यहां से बाहर निकल रहा है तो निश्चित रूप से जितना वॉल्यूम, ध्यान सुनना, जितना पानी का वॉल्यूम पर सेकंड इसके एक इन, एक सिरे में इंटर करता है उतना ही बाहर निकलता है। सिंपल किरचॉफ्स का नियम है। यदि आप पाइप जोड़ दो, मान लो यहाँ पाइप जोड़ दो, दो पाइप में पानी आ रहा है, एक से निकल रहा है, तो भी क्या होना है, तो भी वही होना है। यानी किरचॉफ्स लॉ की जो पूरी की पूरी थीम है वो यहाँ पे अप्लाई होती है, पर किस रूप में वो ध्यान सुन लो कि यहाँ पे पर सेकंड जितना वॉल्यूम इंटर करता है उतना यहाँ से बाहर निकलता है। वॉल्यूम बात कर रहा हूं पर स्पीड नहीं होती ना, स्पीड तो मैं नहीं कर रहा हूं। तो आप इसमें पढ़ते हैं सातत्य समीकरण, उसके अनुसार क्या होता है कि यहां जितना वॉल्यूम पर सेकंड इंटर होता है उतना यहां से बाहर निकलता है, उसको अपन क्यू सिंबल देते हैं। अब मान लो कि जैसे यहां वाले पॉइंट पे इसकी स्पीड को मान लो कितनी we one, और यहां इसकी स्पीड कितनी मान लो we to, और इस वाले भाग का एरिया क्रॉस सेक्शन कितना मान लो ए वन है, और इस वाले भाग का जो क्रॉस सेक्शन है वो कितना मान लो ए टू है। और आप इसको देखें तो क्यू जो होता है ना, rate of flow of fluid, वो तो जितना इस एंड का उतना ही उस एंड का वो बराबर है, वो दे रखा है अपने को, वो भी वो भी आपको दे रखा है। तो इससे अपन देखें ना तो क्यू यानी rate of flow of fluid जो है कितना Rate of flow of fluid मतलब है पर सेकंड कितना वॉल्यूम ट्रांसफर हो रहा है, फ्लो कर रहा है इससे, वो तो फिक्स है। बराबर कितना हुआ देखो, कंटिन्यूटी इक्वेशन यानी सातत्य समीकरण अनुसार A one V one is equal to क्या होता है, A two V two. Okay, बस अब इस इक्वेशन करना है आपको, वी वन निकालना है, क्यू आपको दे रखा, क्यू दे रखा, देखो आप क्यू देखे आप, ये लिखा एक मिली प्रति सेकंड है, एक मिली प्रति सेकंड है, एक एम एल पर सेकंड इसमें पानी वो इंटर कर रहा, उतना यहां से बाहर निकल रहा है, और फिर आपको क्वेश्चन सॉल्व करना है। तो आगे बढ़े, देखो अगर मुझे निकालना है बच्चों वी वन निकालना है, तो वी वन मेरे पास कितना था, क्यू अपॉन ए वन। मुझे we to निकालना है तो कितना हुआ देखो, क्यू अपॉन ए टू। अब ऐसे प्रश्नों में क्या होता है, कई बार दिक्कत ये रहती है कि हम इसमें यूनिट है वो ढंग से समझ नहीं पाते हैं, और जब तक यूनिट्स को आप उपयोग में नहीं ले पाते हो ना, तो क्वेश्चन आते होते भी गलत कर बैठते हैं अपन। इसलिए बार बार हम लोग कहते हैं जब क्लास में पढ़ाते हैं कि फिजिक्स में प्रीफर करें हमेशा एस आई सिस्टम में सबको कन्वर्ट कर लो, देखो ढंग से क्वेश्चन को पढ़ो, ताकि जब जरूरत पड़े ना उस समय उसको अपन काम में ले लें। और एक दो बार, दस बार, बीस बार ऐसा करोगे तो फिर क्वेश्चन में आपका रिदम बन जाता है। उसके बाद आप क्वेश्चन जब वैल्यू पुट करते हो, दिमाग में रहता है कि मुझे कौन सी किस रूप में वैल्यू पुट करनी, दिमाग अपने आप आपसे वो निकलवा लेगा। ओके, अब सुनो भाई, क्यू क्या था, क्यू था हमारे पास एक एम एल पर सेकेंड, ध्यान सुनना भाई। और पानी का जो एक एम एल होता है वो कितना होता है, एक सीसी, क्योंकि मुझे इसको लिखना कि इसमें एस आई सिस्टम में कन्वर्ट करना है, तो पानी का एक एम एल एक सीसी है, तो मैं उसको क्या लिखता हूं, वन सीसी पर सेकेंड। और वन सीसी मतलब है centimetre into centimetre into centimetre, तो टेन की पावर माइनस का सिक्स मीटर क्यूब। तो इसको अपन किस रूप में काम में लेंगे, ये बच्चों इसको अपन काम में लेंगे ऐसे, इसको हम लिख पाएंगे दस की घात माइनस कितना छह, और ये हो गया मीटर क्यूब बाई सेकेंड। इतनी वैल्यू क्यूब की लेनी पड़ेगी। तो अब अपन तैयार हैं इसमें टेन की पावर माइनस का सिक्स, ये भी टेन की पावर माइनस का सिक्स। अब देखो आपको इसमें क्या पूछा है, सॉरी उसका आपको एक कितना दे रखा है, ये चार मिलीमीटर स्क्वायर और एक मिलीमीटर स्क्वायर, यहां तो है चार, वहां कितना एक। बढ़ो आगे वापिस, यहां लिखूं चार मिलीमीटर इंटू मिलीमीटर का स्क्वायर है ना, तो चार इंटू दस की पावर माइनस कितना छह तो हो गया ना, एक मिलीमीटर का स्क्वायर है, तो मिलीमीटर इंटू मिलीमीटर माइनस तीन माइनस तीन छह आ गया। ओके, उसका था कितना एक इंटू दस की पावर माइनस का कितना छह, ये इससे कैंसिल, तो मान इसका वैल्यू कितना आ गया वन, वन मीटर पर सेकेंड। और यहां से आप देखो तो वन अपॉन फोर यानी कितना point two five metre per second. ये लो भाई, तो ध्यान क्या रखना था, एक तो क्वेश्चन भी अपने आप में विशिष्ट था, परंतु इसमें वैल्यू ढंग से रखनी है वो और ज्यादा अति विशिष्ट है, उस पर भी काम करना आपको चाहिए। ओके, तो क्वेश्चन जो आपका 9 था उसका आंसर चेक कर लें अपन। आंसर कितना था भाई, 0.25 और 1, तो इसका राइट आंसर कौन सा है, 4। बहुत बढ़िया, घबराना नहीं चाहिए, फिजिक्स वैसे बहुत सरल है, बहुत सरल सब्जेक्ट है, पर इसमें कंटिन्यूटी है ना वो रखनी आपको बहुत ज्यादा रखनी पड़ती है। आइए क्वेश्चन नंबर टेंथ, क्वेश्चन क्या है, बीकर में भरे द्रव में एक पिंड तैर रहा है, संपूर्ण निकाय गुरुत्व के अंतर्गत मुक्त रूप से गिराया जाता है, तो द्रव्य के कारण पिंड पर ऊपर की ओर लगने वाला प्रणोद कितना है। ये तो फ्री फॉलिंग बॉडी है और ऐसे केस में कोई किसी प्रकार का प्रणोद लगता नहीं है, तो कितना आंसर होगा, शून्य। ओके, बढ़िया। आगे क्वेश्चन नंबर 11 आ जाओ भाई। क्वेश्चन नंबर 11 क्या कह रहा है हमसे कि 2 मीटर लंबाई की एक, sorry, a light rod of length 2 metre suspended from the ceiling horizontally by means of two vertical wires of equal length. A weight W is hung from a light rod as shown in figure. The rod hung by means of a steel wire of cross-sectional area A1 is equal to this and brass wire of cross-sectional area A2 to have equal stress. अच्छा ठीक है, तो क्वेश्चन में क्या करा देखो, हमने बिल्कुल सिमेट्रिकली इसको बाँध रखा है, ये T1 है T2 है, डिफरेंस किसका, ये स्टील की है, कौन सी ब्रास की बनी हुई है, और यहाँ अपन लगा रखे हैं कौन सा W। अब बेसिक बात ये कह रहा है कि हमें स्ट्रेस है दोनों में बराबर रखना है, तो स्ट्रेस होता है क्या उसको देख लो पहले, और उसके बाद उसकी कंडीशन चेक कर लो। तो आओ बस, पर एक बात ध्यान देना कि यहाँ पर इसमें जो फर्स्ट वाला ना, इस फर्स्ट वाले का क्रॉस सेक्शन एरिया वो आपको दे रखा है A1 बराबर 0.1 सेंटीमीटर स्क्वायर, और जो सेकंड वाला है उसका क्रॉस सेक्शन एरिया जो है वो दे रखा है कितना बच्चों, कहां गया वो, 0.2 सेंटीमीटर स्क्वायर, 0.2 सेंटीमीटर स्क्वायर ये आपको दे रखे हैं, बात सही है। और स्ट्रेस दोनों दे रखे हैं इक्वल। अब आ जाओ, क्वेश्चन क्या कर रहा है कि stress first is equal to stress second. दो तार हैं, जैसे अगर फोटो आप देखें तो ये तार फर्स्ट है, ये सेकंड तार है, उसको आपने ऊपर से कर रखा है सस्पेंडेड, और नीचे आपने कोई वेट लटका रखा है उससे। मान लो तार फर्स्ट है, इसमें यहाँ जो तनाव है इस तार में वो तो कितना है बच्चों T1, और यहाँ इस तार में तनाव कितना है वो T2 है, और इस वाले का क्रॉस सेक्शन एरिया कितना A1 है, इसका कितना है बच्चों A2। बस अब आपको निकालना स्ट्रेस होता क्या है, फोर्स अपॉन एरिया। तो ये लो T1 upon A1, और A1 कितना था देखो पॉइंट वन, पॉइंट वन बराबर ये है T2 upon कितना पॉइंट टू। यहाँ क्या ये यूनिट आपस में कट जाएँगी, इसलिए चाहे इसको रखो सीजीएस में रखो आप, आपका एसआई में, पर दोनों होने चाहिए कैसे सेम, सीजीएस आइदर एमकेएस। ओके, अब कुछ करना नहीं, यहाँ पे अपने पास वैल्यू कितनी T1 by T two I कितनी है देखो वन बाई टू, बस आपका आंसर रेडी है।
तो स्ट्रेस इक्वल रखने के लिए हमें यहां पर कितना रखना पड़ेगा टेंशन का रेशियो, वो आपको मिला, कितना आंसर मिला one by two, one by two. हम थोड़े से आगे चले गए, वन बाई टू, तो इसका राइट आंसर है फोर्थ। ओके, अब आते हैं अपन क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। ट्वेल्थ क्वेश्चन क्या कर रहा है पढ़े आप। Two rods of different material having coefficients of linear expansion alpha 1 alpha 2 and Young's modulus y1 and y2 respectively are fixed between two rigid massless massive walls. The rods are heated such that they undergo the same increase in temperature. There is, देखो इसमें क्या क्या दे रखा है अपने को, दो तारों के अल्फा वन अल्फा टू दे रखे हैं बच्चों, वाई वन वाई टू दे रखे हैं, और इनका सेम इंक्रीज इन टेम्परेचर यानी डेल्टा टी है वो कैसा बराबर दे दिया। There is no bending of rods, rods में कोई बेंडिंग भी नहीं है। The thermal stress developed in the two rods are equally provided y1 and y2 is equal to। तो आपको पूछा क्या है y1 और y2। तो इसकी बात करें अपन थ्योरी की, तो जैसे मान लो दो तार हैं, उनको हमने इस तरह से एक दूसरे से सीरीज में पहले जोड़ा और वा-, दो वाल के अंदर उनको फिक्स कर दिया। बात क्लियर। इसका जो लीनियर कोएफिशिएंट अल्फा वन है, इसका कौन सा अल्फा टू है, ये कौन सा वाई वन है, ये कौन सा आपका दे रखा है वाई टू। बात क्लियर। और हम तो ताप में परिवर्तन है, इसका भी कितना है डेल्टा टी, दोनों एक ही मीडियम में है, इसका भी डेल्टा टी दोनों सेम है। तो पहले इससे अपन एक चेक करते हैं बात कि जब किसी मान लो कोई रोड है अपने पास, ये इसकी लेंथ कितनी एल है, इसका ताप बढ़ा दे अपन तो होती है एक्सपेंड होती है, तो इसका एल डैश कितना होता है बच्चों, ये होता है एल इंटू कितना वन प्लस अल्फा इंटू कौन सा डेल्टा टी मान लो भाई। इससे अपन गुणा करें एल इंटू एल, उसको इधर लाऊं तो डेल्टा एल, और एक एल इधर ले आऊं तो डेल्टा एल अपॉन एल कितना मेरे पास है अल्फा इंटू डेल्टा टी। इसको हम कहते हैं तापीय विकृति थर्मल स्ट्रेन। ताप की बढ़ाने से इसकी लेंथ बढ़ी तो उस केस में change in length upon initial length that is called thermal strain. Okay, अब ये थर्मल स्ट्रेन आ गया। अब उसके बाद देखो अपन जानते हैं कि y is equal to होता क्या है, y equal to होता है स्ट्रेस अपॉन कौन सा स्ट्रेन, ये है स्ट्रेस अपॉन कौन सा स्ट्रेन। अगर मुझे यहां से स्ट्रेस निकालना हो तो स्ट्रेस इज इक्वल टू मेरे पास कितना, y इंटू स्ट्रेन, और स्ट्रेन हमारे पास कितनी है बच्चों, अल्फा इंटू डेल्टा टी। इसको हम लोग कह देते हैं थर्मल स्ट्रेस। क्या बोला जाएगा, थर्मल स्ट्रेस। तो देखो दो तीन चीजें और इसमें इंपॉर्टेंट काम आ रही है कि थर्मल स्ट्रेन क्या होता है, थर्मल अपने स्ट्रेस कौन सा है, वाई कितना अल्फा इंटू डेल्टा टी है। बात क्लियर। अब इसमें ताप में परिवर्तन क्वेश्चन करेंगे, स्ट्रेस दोनों में सेम हो, दोनों स्ट्रेस सेम होंगे तो दोनों बीच में लगा रखी है, लेंथ में कोई चेंज हो नहीं रहा, इसका हम दोनों स्ट्रेस कैसे सेम होंगे, तभी ऐसा पॉसिबल होगा। तो आप इसी को अब इक्वेट करेंगे ना, तो ध्यान दें आप इसमें कि डेल्टा टी तो कांस्टेंट है, इसलिए y into alpha, y into alpha बराबर हमारे लिए क्या हो गया, कांस्टेंट। तो इसमें या कर दूं y प्रोपोर्शनल कितना, वन अपॉन अल्फा। तो देखो y one, मैंने अभी जो सिखाया था ना कन्वर्जन करना, वैसे अब मुझे तो याद पड़ी हुई है, तो कौन सा कर दूं, alpha two upon alpha one. बताओ मुझे अल्फा टू और अल्फा वन की जब बात है तो इनका रेशियो क्या था हमारे पास, अल्फा वन का और अल्फा टू का, बोलो ये था दो रेशियो तीन। Alpha one by alpha two दो बटा तीन, alpha two by alpha one कितना हो गया, तीन बटा दो, बस। तो आपका आंसर कितना, three by two, that is third option. ठीक है, तो इसमें हर बात ध्यान रखनी है, रखनी है इसमें कि थर्मल स्ट्रेस क्या है, थर्मल स्ट्रेन क्या है, और फिर अगर दोनों को अपन ने एक तरह से फिक्स कर रखा है, इसमें कोई कोई परिवर्तन नहीं हो रहा है या प्रत्येक में ताप में समान वृद्धि होती है, तो इस तरह से आप इसको चेक करोगे तो आपका आंसर है वो आ जाएगा। ठीक है भाई, कोई समस्या? ठीक है, बढ़ो आगे। तो क्वेश्चन नंबर आपका हुआ ट्वेल्व कंप्लीट। अब बढ़ते हैं अपन कौन से क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे। आओ साहब, ये क्या कह रहा है अपन से, भार के साथ लंबाई में वृद्धि की आरेख एक ही पदार्थ के बने चार तारों ए बी सी तथा डी के लिए दिखाए गए हैं, तो सबसे पतले तार के लिए आरेख कौन सा है? तो सिंपल सी कहानी है, तार जितना पतला होगा ना उसकी लंबाई में उतना ही ज्यादा परिवर्तन होगा समान भार से। देखो जैसे अपन पढ़ते हैं y is equal to क्या होता है, फोर्स अपॉन एरिया, यानी स्ट्रेस अपॉन स्ट्रेन। स्ट्रेन कितनी बच्चों, डेल्टा एल अपॉन एल। जैसे मान लो, और इसको एक बार मैं बदल लूं मान लो, तो F इंटू कितना L अपॉन कितना हो गया, ये A इंटू डेल्टा L हो गया, सही है। जैसे मान लो हमारे पास ये कोई एक सपोर्ट था, ऊपर का एक भाग मान लो, और अपन यहां से किसी एक तार को बांध रखा है, इस तार की लंबाई कितनी L है इनिशियली, और हमने यहाँ पे कोई वेट लटका दिया, यानी कोई फोर्स अप्लाई कर दिया, अथवा कोई अपन ने वेट लटका दिया mg, उससे इसकी लेंथ मान लो बढ़ गई, और बढ़ करके इसमें एक्स्ट्रा जो लेंथ है वो कितनी डेल्टा एल और आ गई।
तब हम इसमें फाइंड करते हैं इसका यंग मॉडुलस एक्सपेरिमेंट से, तो हमारे पास उसका फॉर्मूला कितना बनता है, y is equal to F into L upon कितना ए इंटू डेल्टा एल। अब देखो इस फॉर्मूले में इसकी वैल्यू पुट करता हूं इससे, तो हमारे पास वैल्यू आई, ये है एफ तो कितना देखो M G into L upon, अगर मान लो इसका जो क्रॉस सेक्शन है इसकी दे रखी हो रेडियस, तो क्या लिखूं इसको पाई आर स्क्वायर, ये है पाई आर स्क्वायर इंटू कौन सा डेल्टा एल, ये हमारे पास एक फॉर्मूला है। और ये फॉर्मूला और ये सिंपल सामान्य रूप में, ये तो अपने को क्या भागते भागते ऐसे याद रहने ही चाहिए। इसको मैं बोलता हूं y इक्वल टू कितना मांगीलाल अपॉन कौन सा प्यारे डेल्टा लाल, इसको ऐसे याद कर रट लो इसको अच्छे से, y is equal to Mangilal upon कौन सा प्यारे डेल्टा लाल, प्यारे के साथ कौन सा डेल्टा लाल आएगा आएगा। ओके, तो ध्यान दो, अब ये फॉर्मूला बन गया, कोई इश्यू नहीं है। अब कहानी ये है कि मुझे ये पता होना चाहिए कि इसमें कौन सा किसको रिप्रेजेंट कर रहा है। बेसिक से जो इस क्वेश्चन में हमें डिमांड इसकी है वो कितना डेल्टा एल है, वो है इसमें इलोंगेशन इन लेंथ, लंबाई में कितना चेंज हो रहा है। तो अगर मैं यहां से इस लंबाई वाले पोर्शन को इधर लाता हूं, देखो इसको यहां से उठाऊं यहां ले आऊं, तो वाई यहां से नीचे चला गया बस। तो इससे डेल्टा एल जो है ना बच्चों वो किस पे डिपेंड कर रहा है, किसके बराबर है। यदि उसकी वैल्यू अपन लिखें एक बार तो ये हुआ देखो कितना, ये बन गया अपना एम जी एल अपॉन कौन सा पाई आर स्क्वायर इंटू बच्चों वाई। अब प्रश्न को ढंग से पढ़ें, भार के साथ लंबाई वृद्धि क्या है, एक ही पदार्थ, जब एक ही पदार्थ कहीं लिखा है इसका मतलब उसकी डेंसिटी और उसका यंग मॉडुलस तो सेम है, तो एक तो वाई कांस्टेंट हो गया, पाई वैसे कांस्टेंट है ही। अब बाकी हमें इसमें खुद देखना है, हमारे पास तार थे और लंबाई में अपने को वृद्धि देखनी है। तो देखो मैं इसमें ऐसे करता हूं कि समान भार लटका दूं, यदि मैं लोड को कर दिया सब में कांस्टेंट, अब समान भार अपन लटकाते हैं उस केस में जो डी है ना, समान भार से डी में कितनी वृद्धि हुई, देखो डी में इतनी वृद्धि हुई, सी में कितनी हुई इतनी हुई, और डी बी में कितनी हुई इतनी हुई, और ए में कितनी हुई देखो वृद्धि इतनी हुई। खुद दिख रहा है, साफ दिख रहा है भाई, ध्यान से देख लो कि अगर लोड को अपन सेम ले लें तो उस केस में इन चारों में से सबसे ज्यादा लंबाई किसकी बढ़ रही है, डी की बढ़ी क्या नहीं बढ़ी, किसकी बढ़ रही है, ए की बढ़ रही है। और ए की क्यों बढ़ रही है, तो देखो आप लंबाई का जो परिवर्तन है, चेंज इन लेंथ है, वो देखो रेडियस के वेट को मैंने कांस्टेंट कर लिया, तार मान लो चारों समान तार के समान लंबाई के पहले ले, वेट सबको मैंने कर दिया कांस्टेंट, तार सारे समान लंबाई के हैं। उस कंडीशन में जो स्मॉल आर है जितना कम से कम होगा, तार जितना पतले से पतला होगा उसकी लेंथ उतनी ज्यादा बढ़ेगी। और आपको दिख रहा है कि ए जो है ना, इस ए की लेंथ सबसे अधिक बड़ी है, इसलिए ए सबसे पतला तार है। तो आपका आंसर कौन सा हुआ, O A, O A, that is fourth option.
सही है। हाँ तो बच्चों अगला क्वेश्चन अपन देखें, कौन सा क्वेश्चन नंबर 14, बहुत प्यारा प्रश्न है, ग्राफ का इसमें इन्वॉल्वमेंट है। पूछा क्या कि एक तार जिसका एक सिरा छत से लटका हुआ है, अन्य से डब्ल्यू वेट अपन बना लगा रखे हैं, तार की लंबाई कितनी है 1 मीटर, तो और डेल्टा एल में और वेट में ग्राफ दे रखा है और दे रखा है क्रॉस सेक्शन एरिया, तो पूछा कि तार के पदार्थ का यंग मॉडुलस कितना है। ओके, तो आप जानते हैं W is equal to, sorry Y equal to होता है क्या है Mangilal, M G into L upon कौन सा पहले डेल्टा एल, मतलब एरिया इंटू कौन सा डेल्टा एल, मैं इसको डेल्टा एल इंटू ए लिख सकता हूं, बात सही है। अगर इस एम जी को यहां से नीचे ले जाऊं तो हमारे पास ये फॉर्मूला बना, देखो एल अपॉन कौन सा, देखो डेल्टा एल अपॉन कौन सा एम जी इंटू क्या ए। अब ये क्या है देखो ग्राफ हमारे पास किसमें है, डेल्टा एल वर्सेस किसमें, वेट में है, तो इसका स्लोप निकाल के अपन इसको कर सकते हैं ना, तो स्लोप बन गया एक तरह से, तो आप इसको ऐसे कर सकते हो, देखो यह एल अपॉन कितना स्लोप, स्लोप मतलब tan theta, tan theta into क्या कर दूं, ए कर दूं, बस। अब स्लोप निकालना है, स्लोप कैसे निकालेंगे, तो कोई एक पोर्शन ले लो आप, जैसे मैं इस भाग को ले लूं यहां से यहां तक को, तो ये इसका परपेंडिकुलर कितना बच्चों, चार माइनस तीन यानी एक। बट आप देखो इसमें लिखा क्या है, दस की पावर चार से गुणा भी करना है इसमें, तो one into ten to power minus कौन सा फोर हो गया। अच्छा इसका बेस कितना हुआ, एट्टी माइनस का सिक्सटी, बेस इसका है कितना ट्वेंटी, और है किसमें न्यूटन में, तो कुछ अब और बदलने की आवश्यकता नहीं है। अब अपन क्वेश्चन करना शुरू कर देते हैं और वैल्यू पुट करते हैं। देखो आओ, सबसे पहले लंबाई कितनी इसकी वन मीटर, कोई समस्या नहीं है। टेन थीटा पर निकालें तो टेन कितना, दिस अपॉन दिस, येलो, तो टेन की पावर माइनस का फोर अपॉन कितना कर दूं ट्वेंटी, वेरी गुड, इनटू कितना है एरिया, वो है मेरे प्यारे बच्चों दस की पावर माइनस का छह, टेन की पावर माइनस का कितना सिक्स, येलो। अब इसको सॉल्व करना है, तो ट्वेंटी भी ऊपर चला गया, सारे ऊपर चले गए, प्लस में हो गए, तो ट्वेंटी इंटू कर दूंगा टेन की पावर छह और चार कितना दस, ये लो साहब दस, तो हमारा आंसर कितना दो इंटू दस की पावर ग्यारह newton per metre square. That is the right answer of question number fourteen. Option देखिए दो दस की पावर ग्यारह, जो कि फर्स्ट ऑप्शन बनता है। ठीक है, बड़े नेक्स्ट क्वेश्चन में, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, केस नली के एक प्रयोग में 30 सेंटीमीटर लंबी की एक केस नली पानी में डूब जाती है। केसी का तो कारण पानी 10 सेंटीमीटर ऊंचाई तक उसमें चढ़ता है। यदि यही प्रयोग एक स्वतंत्रता पूर्व गिरते हुए एलिवेटर में संपन्न कराते हैं तो जल स्तंभ की ऊंचाई कितनी होगी, हाइट। तो एक तो स्वतंत्रता पूर्व गिरते हुए कंडीशन में वहां वेटलेसनेस कंडीशन होती है, और आप जानते हैं ऐसे केस में केस नली पूरी की पूरी अप टू टॉप है वो क्या हो जाती है, भर जाती है, बट पानी बाहर नहीं निकलता है। उसमें फिर क्या होती है कि जो उसकी टॉप लेयर है, टॉप लेयर है उसका फिर जो उसमें जो लिक्विड भरा है ना, उसकी जो कर्वेचर है वो थोड़ी सी क्या बढ़ जाती है, और बढ़ने के पश्चात है वो पानी बाहर नहीं निकल पाता। यानी यहाँ पर इसकी वक्रता जो इसका मेनिस्कस है उसकी शेप में बदलाव होगा, बट पानी कभी इससे बाहर निकलता नहीं है। यहाँ एक तरह से ये जो केस नली है या कैपिलरी ट्यूब है वो अनसफिशिएंट लेंथ की तरह से अपने आप को बिहेव करवाएगी, बट पानी यहाँ पे कभी भी ऐस, ऐसे नहीं कि फव्वारे के रूप में बाहर निकल जाएगा। तो इसका आंसर क्या होगा, ये पूरी बढ़ जाएगी, पूरी मतलब 30 सेंटीमीटर लेंथ थी पूरी बढ़ जाएगी। ओके, क्वेश्चन नंबर 16 क्या है, एक टैंक में एच ऊंचाई तक पानी भरा है, इसके ऊपरी सतह से कुछ नीचे एक छेद कर देते हैं, यदि इससे निकलने वाला पानी मैक्सिमम क्षैतिज परास पर गिरे तो ऊपरी सतह से छिद्र की गहराई कितनी है। देखो प्रश्न आपका है ऐसे कि ये मान लो एक कोई वाटर टैंक है, इसमें अपने पानी भरा हुआ है, ठीक है, और इस पूरे की हाइट कितनी है बच्चों, एच है, पूरा कितना एच हाइट का है। हमने क्या करा इसमें, क्वेश्चन क्या करा कि ऊपरी सतह से छिद्र की गहराई कितनी है, तो मान लो अपन यहां से एक छिद्र बना रहे हैं और इसकी ऊपर से जो डेप्थ है उसको मान लो कितनी स्मॉल एच, तो नीचे से कितनी हुई, ये हो गई कैपिटल एच माइनस कितना स्मॉल एच। ओके, अब इसको अपन ने किसी सरफेस पर रखा मान लो ऐसे, और फिर इस सरफेस में जैसे ही इससे पानी यहां से लिक्विड बाहर निकलेगा तो लिक्विड यहां से निकलता तो हॉरिजॉन्टल है, बट इसका पाथ कैसा बनता है, ये एक तरह से हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्टाइल है वो बन जाएगा, और इस पॉइंट पे ये पानी है वो आकर के स्ट्राइक करता है। अब आपको जान, जानते हो कि वेलोसिटी जो ई फ्लक्स होता है, जैसे आप पढ़ते हो उसमें टोरिसोली थ्योरम, वो क्या कहती है कि अगर इस पॉइंट से पानी बाहर निकलता है तो मैं अगर यहां पे पत्थर छोड़ूं, वो पत्थर जब यहां से यहां पहुंचता है, फिर सुन ले, अगर किसी स्टोन को मैं यहां से यहां छोड़ता हूं, सॉरी यहां छोड़ूं और यहां पहुंचता है, ठीक उसी तरह से उस पत्थर ने जितनी यहां स्पीड गेन करी तो कितनी होती है, अगर मैं उसको स्टार्ट फ्रॉम रेस्ट करता हूं तो नीचे इसकी स्पीड एच से गिरने के बाद कितनी रूट टू जी एच होती है। और सिमिलरली इस जो पानी भी अब यहाँ पानी को भी आपको ऐसे मानना चाहिए कि वो भी स्वतंत्रता पूर्वक यहां से यहां पहुंच रहा है, तो उसकी भी स्पीड यहां से निकलते समय जब पानी यहां से बाहर निकलता है तब इसकी स्पीड कितनी होती है, ये है बच्चों root two G H E है। पर जो पानी यहां से निकलता है वो इतनी यानी H minus small H distance cover करने के बाद यहां गिर रहा है, उसकी जो रेंज है, या पहले इसमें ये बताऊं आपको कि यहां से यहां गिरना समय कितना है, तो टाइम जो है ना इसका, ये तो इसका वेलोसिटी भी हो गया, और टाइम बच्चों कितना है वो है root two H by G, पर एच कौन सा जितने से गिरा है वो बच्चों कितना है, कैपिटल एच माइनस का स्मॉल एच है।
अब आप जानते हैं इसकी जो ये रेंज है, ये इसको अपन रेंज आर मान लें तो रेंज आर जो बच्चों है वो कितनी है, ये है इसकी वेलोसिटी v इंटू टी, और v हमारे पास क्या था रूट टू जी एच, और h कौन सा स्मॉल h इंटू कितना, देखो ये है two into capital H minus का स्मॉल h अपॉन कितना g। अब दोनों की रूट है इसलिए दोनों को अपन रूट को इसको मान लो हटा दो यहां से, या सिंपल मान लो दोनों को कंबाइन कर दूं, तो दोनों को अपन यहां कंबाइन कर दें ऐसे, येलो ऐसे करते ही जी जी कैंसिल हो गया, टू टू बाहर आ गया, तो ये बन गया तो टू इंटू कितना रूट ऑफ ये स्मॉल एच इंटू कितना कैपिटल एच माइनस का स्मॉल एच। एक तो यहीं से फॉर्मूला एक और ध्यान देना, मैं इसको ऐसे कर रहा हूं टू इंटू कितना root H one into H two, यानी जब भी आपको रेंज निकालनी हो ना तो अगर ये टोटल दे रखी हो फिर ये पता हो जाए ना ऊपर कितनी है नीचे कितनी है, बस इन अब दोनों में से कोई एक मिल जाए दूसरी अपने आप फाइंड कर लो, तो इन दोनों का जो प्रोडक्ट है वो आपको यहाँ लिखना होता है बस H one into H two. मैं इसको मान रहा हूं एच वन मान लो एच टू मान लेता हूं, बस इसकी वैल्यू पुट कर दी और आपने रेंज निकाल ली। बट अपना क्वेश्चन क्या है बच्चों यहाँ पर कि पूछा आपने ये है कि इस, इस होल को अपन कहां बनाए, टॉप से कितना नीचे बनाए जिससे कि इसकी रेंज क्या हो जाए मैक्सिमम। यानी आपको पूछा है आर मैक्सिमम पर किसके लिए, एच के लिए। इसका मतलब आर और एस कैसे वेरिएबल है, कैपिटल एस यहाँ पे कौन सा आपका कांस्टेंट है, इसलिए यहाँ पे पूछा मैक्सिमा ऑफ आर, तो मेरे प्यारे बच्चों D R upon D H should be zero, जिसमें टू और रूट तो सब कांस्टेंट है। अब इसमें अगर आप लोग जो इसके अंदर वाला पोर्शन है ये वाला, इसका अपन एच के सापेक्ष कर दें डिफरेंशिएशन और कर दें उसको जीरो, तो आपका आंसर आ जाएगा। इसको मैं ऐसे कर दूं capital H into small H minus कितना स्मॉल एच का स्क्वायर, इसका हमें करना है एच के सापेक्ष अवकलन, उसको शून्य कर दूं तो एच इंटू स्मॉल एच कितना बच्चों हुआ कैपिटल एच माइनस कितना टू एच, दैट इज जीरो. इसको सोल्व करने पे स्मॉल एच कितना हुआ एच बाई टू, यानी यदि आपने एच हाइट तक पानी भर रखा है इसमें और ठीक इसके मिड में आप करेंगे एक होल, तो इसकी रेंज कैसी आएगी, मैक्सिमम आएगी। अब सुनो, अगर आपको ये पता लग गया कि इसकी रेंज यहां पर एच बाई टू के लिए मैक्सिमम है तो दूर कितना जाएगा वो भी अपन निकाल, मैंने आपको सिखाया था कि रेंज कितनी है बच्चों, two into root H one into H two है। अब सीधे इसको अगर याद होता है ना तो बहुत काम आता है, तो मैं इसकी रेंज अब निकालता हूं कि मैक्सिमम कितनी हो चुकी। तो देखो जो इसकी आर मैक्सिमम होगी वो है कितना, two into H one into H two, ठीक बीच में तो ये भी कितनी एच कैपिटल एच के रूप में ना एच बाई टू, और ये भी बच्चों कितना हुआ एच बाई टू। चलो आपका आंसर आ गया, कितना आया H square upon four, H square upon four. तो इसमें कितना एच अपॉन कितना टू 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 कट गया, वैल्यू हमारे पास कितनी आई एच। तो बहुत प्यारा सा है। अगर आपने अगर 100 मीटर की हाइट तक इसमें पानी भरा हुआ है, ठीक बीच में आप करते हो होल, तो पानी यहाँ से कितना दूर गिरेगा, 100 मीटर गिरेगा। 10 मीटर तो 10 मीटर गिरेगा, 50 तो 50, 100 तो 100 गिर जाएगा। तो बहुत प्यारा प्रश्न है, हमने इसके आसपास की थ्योरी भी आपको बता दी है। अब इसका आंसर चेक कर लो कितना, एच बाई टू। ओके, अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 17 में। पढ़े भाई, आंतरिक व्यास ये वाले एक टोंटी से पानी लगातार प्रवाहित हो रहा है, जैसे ही पानी टोंटी से बाहर आता है पानी का वेग इतना हो जाता है, तो टोंटी के नीचे इतने मीटर दूरी पर पानी की धारा का व्यास कितना होगा। तो क्वेश्चन को समझें, मान लो ये कोई एक नल है और इससे पानी है वो निकल रहा है। पानी यहां जो निकल रहा है बच्चों, आप देखते हैं जैसे नॉर्मली पानी जो निकलता है तो ऊपर उसका जो डायमीटर है पानी की धार का वो थोड़ा सा ज्यादा होता है, वो नीचे आने के साथ उसका जो डायमीटर है कम होता सा आपको लगता है। तो मान लो इस तरह से पानी निकल रहा है सही, इस पॉइंट पे निकलते उसकी स्पीड है उसको मानता हूं मान लो we one कर रहा हूं, और इसका एरिया मान लो कितना बच्चों ए वन, और इसमें इसका वेलोसिटी कितना मान लो we to, और इसका एरिया कितना है ए टू। बात वही है, यहां पर भी एक तरह से लिक्विड तो एक स्ट्रीम के रूप में नीचे जा रहा है, स्ट्रीमलाइन फ्लो इसमें हो रहा है, द्रव्य का धारारेखीय प्रवाह के रूप में इसका फ्लो हो रहा है, बिना किसी पाइप के ऑटोमेटिक यहां से पानी निकल रहा है। अच्छा अब सुनो, ये we one A one अगर उसमें अगर मैं स्ट्रीमलाइन फ्लो मानता हूं और फिर यहां लगा दूं कंटिन्यूटी इक्वेशन, तो उसके अनुसार देखो, यानी एक तो इसमें है बाय कंटिन्यूटी इक्वेशन, उसके अनुसार तो मैं यहां लिखता हूं कि वी वन ए वन बराबर कौन सा we to A to. Okay, ये अपना काम हो चुका। अब चूंकि आपको ये दोनों दे रखे हैं, इसका दे रखा है एरिया दे रखा है, सॉरी यहाँ इसमें दे रखा है अपने को ए, तो पूछा है मेरे बच्चों ए आपसे पूछा, पर we to अब आपको निकालनी पड़ेगी, we to निकल जाएगी तो जयराम जी की कोई समस्या नहीं है। अब सुनो, अभी हम बात करके आए हैं कि जब टोरिसोल थ्योरम के अनुसार आपने होल किया था, पानी नीचे गिरा तो उसकी स्पीड कितनी बनी, ठीक उसी तरह से है भाई यहां पर भी जब पानी को आप मानो यहां पानी का फ्री फॉलिंग हो रहा है, यहां अगर आपकी स्पीड पता है तो मैं इससे देखो यहां से h दूरी नीचे मान लो, अगर ये दूरी h मान लो मैं h दूरी नीचे के बाद इसकी स्पीड कितनी है, तो सिंपल आप गति की लगा दो कौन सी थर्ड समीकरण बिना, देखो आपके पास दो, दो, दो तरीके हैं, या तो इसमें लगाओ आप क्या बर्नौली थ्योरम, वो लेंदी पड़ेगी, पर आप यहां तो सीधे है ना क्या लगा सकते हो थर्ड इक्वेशन, और उससे देखो यदि we one पता तो we to कितना आएगा, V2 आएगा V1 square plus कितना 2GH, ये इक्वेशन सेकंड। बस अब काम है वो है पूरा का पूरा कैलकुलेशन का, वो आप खुद करेंगे। सुन ले, V1 दे रखा है, A1 दे रखा है, A2 find करना है, V2 मैंने यहां ले लिया। अब इससे आप A2 निकाल लेंगे और A2 जो आएगा उसमें A2 वर्ग पाई R2 square, R2 कितना A2 upon pi का रूट कर दो, वो आप खुद करेंगे और उसको सॉल्व करेंगे तो इसका आंसर है वो 3.6 इंटू टेन टू और माइनस का 3 आ जाएगा। कैलकुलेशन है, इसमें टाइम खराब होगा, मैं यहां से थोड़ा बाहर निकल रहा हूं। ओके, अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 18 में। आइए साहब, ये भी NEET के लिए बहुत प्यारा प्रश्न है, बहुत धांसू प्रश्न है, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। क्वेश्चन है कि एक हमारे पास यूट्यूब है जिसकी बाईं भुजा के अनुप्रस्थ काट का एरिया दाईं भुजा के अनुप्रस्थ काट से कैसा एक चौथाई है। तो ठीक है भाई, बात सही है। फिर यू नली में पारा इतना भरा हुआ है, इसकी डेंसिटी है। पत्ती नली में पारा नली के ऊपरी सिरे से 36 सेंटीमीटर नीचे है, बिल्कुल ठीक है। तो दाईं ओर की नली में पारे की ऊंचाई कितनी बढ़ जाएगी यदि बाईं नली में ऊपरी सिरे तक पानी भर दिया जाए, अपने पानी भर दिया इसमें। ओके, तो प्रश्न को डायग्राम तो दे रखा है, दे, दे रखा है, इसके अलावा पहले ढंग से समझें फिर अपन इसको सॉल्व करते हैं बढ़िया से। बिल्कुल ध्यान दें, हमने हर प्रश्न में थ्योरी ज्यादा से ज्यादा आपको बताने की कोशिश करी है, अच्छे समझो उसको, और एक बार नहीं कम से कम दो बार ढंग से पेपर को इसको विद वीडियो आप एनालाइज करें और सीख लें पूरे को। एग्जाम में निश्चित रूप से आपको इससे बेनिफिट होने वाला है। आओ तो, तो पहले इसमें ये देखो, हमारे पास एक यूट्यूब है जिसकी दो भुजाएं हैं, जिसमें से एक भुजा कैसी है, पतली है, और दूसरी भुजा कैसी है, चौड़ी है। इसका क्रॉस सेक्शन एरिया कम है, इसका ज्यादा है। अब सुन क्वेश्चन क्या दे रखा है कि पहले इसमें, पहले इसमें मरकरी भरी हुई है और उस मरकरी का लेवल कैसा, दोनों भुजाओं में बराबर है। बात समझ आ गई? अब आपको क्या बोला, अगर इसी में बनाऊं मैं, हम इसमें पानी ड्रॉप कर रहे हैं, पानी ड्रॉप करेंगे तो ये वाला हिस्सा नीचे जाएगा, ये वाला ऊपर जाएगा। यही इसको समझ लो, अगर मैं इसमें पानी ऐड करता हूं, यदि आप इसमें पानी ऐड करते हैं तो पानी का जो आप यहां पे अमाउंट डालेंगे उससे जो एक्स्ट्रा प्रेशर या फोर्स लगता है उससे यहां वाला जो पार्ट है वो नीचे जाएगा और वाला ऊपर जाएगा, पर कितना होगा वो अलग है, क्योंकि देखो इसका डायमीटर कम है, इसका डायमीटर ज्यादा है। ऐसा नहीं कि अगर मान लो ये एक सेंटीमीटर नीचे गया, यहां पर ट्रांसफर हो क्या रहा है, लिक्विड हो रहा है, और उसमें तो अपन कहते हैं फ्लो फ्लूइड बराबर है, यानी जितना वॉल्यूम नीचे जाएगा उतना वॉल्यूम ऊपर जाएगा। वॉल्यूम तो सेम है, वॉल्यूम ट्रांसफर सेम है, परंतु उसकी हाइट किस तरह से वो तो अलग आएगी ना, वो आपको चेक करनी पड़ेगी। तो मान लो आपने यहाँ पे जैसे पानी ऐड करना शुरू किया, तो मान लो आपने इतना पानी ऐड किया तो उससे इसका लेवल हल्का सा नीचे चला गया मान लो, तो ये यहाँ मरकरी आ गई है, ये हल्का सा ऊपर चढ़ गया जरा सा, आपने इसको और भर दिया मान लो, पूरा भरने पर, पूरा भरने के पश्चात मान लो कि ये पानी जो मरकरी का लेवल है, ध्यान सुन लो, मरकरी का लेवल अब यहां से मान लो इतना नीचे आ चुका है, और इस भुजा में चूंकि ये चौड़ी है, इसका डायमीटर ज्यादा है, तो थोड़ा सा इसमें मरकरी है वो जैसे था पहले, मान लो पहले यहां तक था ना, अब इसका थोड़ा सा लेवल बढ़ गया, हल्का सा येलो सा। मैं मान लूं कि इसका लेवल बढ़ा एक्स से, मान लो कितना एक्स से बढ़ा, तो इसका कितना बढ़ा एक्स डैश, ये एक्स डैश मुझे मालूम नहीं है, मैं उसको तो एक्स मान रहा हूं, इसका एक्स डैश मान रहा हूं, पर ये श्योर है जितना वॉल्यूम यहां पे नीचे गया उतना ही वॉल्यूम ऊपर गया। बात सुना रही है क्या? अच्छा, वॉल्यूम से अगर मैं इसको करता हूं सॉल्व पहले, तो वॉल्यूम इसका ये वाला बराबर कौन सा, इसको कर दूं we to, इसको we one मान, इसको we to मान रहा हूं, तो we one कितना देखो, ये है एक्स डैश इंटू इसका एरिया, चलो मान लेता हूं अगर इसका एरिया ए है तो ये ए बाई फोर है, या ये ए है तो कितना फोर ए है, जैसा भी आप सोचो। तो मान लो इसको मैं कह दूं ए बराबर, वो मान लो कितना एक्स इंटू, तो इसकी तुलना में कितना फोर ए, भाई इसका कह रहा है ना क्वेश्चन में कि इसका क्रॉस सेक्शन एरिया वो इससे वन फोर्थ है, या इसकी, अगर इसका तो उसका फोर टाइम्स है, जैसा भी अच्छा लगे आप कर दो। तो ए से ए कैसा बच्चों कैंसिल, तो वैल्यू कितनी आई फोर एक्स आ गई। तो इसके एक्स होने पर ये एक्स डैश कितना देखो आया, एक्स डैश, इसको समझना बहुत सही था, ये है फोर एक्स, बस अब कोई समस्या नहीं है। यदि दोनों भुजाओं की क्रॉस सेक्शन सेम होती तो इसके एक्स जाने पे ये एक्स डैश एक्स ही होता, अलग नहीं आता। पर ये अच्छा रहा कि क्वेश्चन आपका इस तरह से आ गया, तो अपन वो सारी बातें यहां समझ सकते हैं। अब कोई इश्यू नहीं है। देखो अब आप जानते हो कि इस प्रकार के प्रश्नों में एक ही प्रकार के लिक्विड में, ध्यान सुनना, एक ही प्रकार के लिक्विड में समान ऊंचाई पर, समान ऊंचाई पर प्रेशर कैसा होता है, सेम होता है। बात सही है ना? एक ही प्रकार के लिक्विड में समान हाइट पे क्या होता है, प्रेशर सेम होता है। तो आप क्या करें, दो पॉइंट यहां पे सिलेक्ट करें, मान लो एक पॉइंट मैं यहां ले रहा हूं, एक पॉइंट जस्ट आप देखो, अब ये दोनों पॉइंट है वो सेम हाइट पे है। दूसरी बात, एक ही लिक्विड मरकरी के अंदर है, जब दोनों एक ही लिक्विड में है, समान हाइट पे है, तो इस पॉइंट पे जो ऊपर का लिक्विड है उसका वेट और जो इसके ऊपर है लिक्विड उसका वेट आपस में कैसा बराबर है। बस इतना काम करना है। अब सोचो, यहां पे एक तो प्रश्न था कि इस पे हम लोगों ने करीब करीब 36 सेंटीमीटर लेंथ का वाटर ऐड किया है, और ध्यान दो पूरा वाटर है यहां पर, और यहां पे इसके ठीक ऊपर इसके ठीक ऊपर क्या है बोलो, इसके ठीक ऊपर क्या हमारे पास कंप्लीटली मरकरी है। हाँ, तो हम क्या कर रहे थे देखो कि दो पॉइंट आपने सेलेक्ट कर लिए, शर्त क्या थी, दोनों कैसे होने चाहिए, एक ही मीडियम में होने चाहिए, समान हाइट पे होने चाहिए, ठीक है। अब इसके ऊपर क्या है, कंप्लीटली वाटर है, उसका कितना प्रेशर है उसको चेक कर लो या उसका वेट देख लो। ध्यान दो आप कि मैं इसको लिखूं रो वाटर, यहां पे कौन है, रो वाटर का, बट यहां कौन सा है, रो एच जी मरकरी है ओनली। उसमें सिंपल ऐसे, सिंपल मैं ऐसे खड़ा करता हूं कि रो एल बराबर कांस्टेंट, यहां रो इस वाली साइड का डेंसिटी और एल इसकी हाइट, और यहां पे इस वाले का डेंसिटी और इसकी हाइट। आप सोचो कि पहले के कंपेरेबली नीचे कितना आया था फोर एक्स, तो कंप्लीटली ये एक्स और फोर एक्स कंप्लीट कितना फाइव एक्स आई है। ध्यान देना अच्छे से, इस वाले पॉइंट के ऊपर इसकी हाइट कितनी फाइव एक्स और इस वाले के ऊपर कितनी है थर्टी सिक्स प्लस कितना बच्चों फोर एक्स। बस अब कोई समस्या नहीं है, आप बदलो इसको, रो वाटर इंटू कितना एल, टोटल इसकी यहां से यहां तक की हाइट कितने देखो thirty six plus four x is equal to, इस वाले में क्या देखो मेरे पास आया रो एच जी जो है कितना थर्टीन पॉइंट सिक्स, अच्छा इंटू कितना फाइव एक्स। अब इससे आपको सॉल्व करना है और सॉल्व करने पे जो इसकी एक्स वैल्यू है वो सीधी सीधी आपकी पॉइंट फाइव सिक्स के करीब आ जाएगी और सही से आप इसका आंसर टिक कर देंगे। देखो आप ऑप्शन चेक करो, पॉइंट फाइव सिक्स सेंटीमीटर। ओके, हाँ तो बच्चों अगला क्वेश्चन अपन देखें, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन। इसमें क्या पूछा है, एक तार की लंबाई में एल इकाई की वृद्धि होती है। ए वायर इज इलोंगेटेड या elongates by L units when a load W is suspended from it. जैसे मान लो ये कोई तार है और इससे हमने कोई एक वेट लटका दिया W, तो इससे ऐसे करने के बाद इसकी लंबाई कितनी बढ़ी, वो कह रहा delta L, change in length है वो दे दिया आपने को स्मॉल एल, ठीक है। अच्छा उसके बाद क्या कह रहा है, if the wire gets over a pulley equally on both the sides and two weights W each are hung at the two ends, the elongation of wire will be. अब आपको बोला कि इसी तार को, तार यही है, इसको हमने किसी पुली के थ्रू इस तरह से लटका दिया और ये भी कहा है कि दोनों लेंथ कैसी इक्वल है, तब तो तार थे, ये तार जो जो लंबाई इसकी थी पहले मान लो एल, उतना ही लंबाई है वो कौन सा एल इसका है, और वेट भी अपने यहाँ पे कितना डब्ल्यू, ये डब्ल्यू अगर लटका दिए हैं तो पूछा है कि इसकी लंबाई में इलोंगेशन स्मॉल एल है तो इसमें कितना होगा।
बात देखो स्पष्ट ये है कि यहाँ पे ये रस्सी जो है, ये रस्सी आपको दिख रही है स्ट्रिंग, इसको अपन यहाँ ले रहे हैं मास लेश, और अगर यहाँ पे इसमें तनाव देखो टी है तो बच्चों यहाँ पर तनाव कितना टी तो होता ना, तो तनाव वैसे है कितना, ये तनाव टी है कितना डब्ल्यू, तो यहाँ भी कितना है डब्ल्यू तो है। तो आप इसको ऐसे मान सकते हो कि रस्सी को अपन डब्ल्यू से नीचे खींच रहे हैं और डब्ल्यू से ऊपर खींच रहे हैं, बिल्कुल बराबर है। और ऐसा ही इसमें यहाँ पर भी कोई दल अलग से बात नहीं हुई ऐसा करने से, यहाँ भी डब्ल्यू और ये डब्ल्यू बराबर है, इसलिए कोई एक्सेलरेशन नहीं है। और यहाँ पर तनाव कितना टी, ये टी, ये तनाव इसका टी और टी, ये टी भी बच्चों कितना डब्ल्यू ही है, इसलिए जब तनाव वो ही है, इलोंगेस, इलोंगेशन के जो फोर्स अपन अप्लाई कर रहे हैं वो उतना ही है, तो लेंथ इन चेंज अपन ज्ञात करते हैं। तो देखो जो y बराबर अपन पढ़ते हैं मांगीलाल अपॉन कौन सा प्यारे डेल्टा लाल, मतलब a इंटू कौन सा डेल्टा एल, और ये डेल्टा एल आपसे पूछा है, डेल्टा एल हमारे पास कितना है, देखो इसको इधर उल्टा पलटा कर दो, ये था आपका M G into L upon कितना वाई इंटू ए। तार वही है, उतनी लंबाई है, वही वेट लटका रखा है, वही वाई है, वही ए है, तो जो लंबाई इसकी चेंज उतनी इसकी हो जाएगी, बिल्कुल अलग से नहीं है, लेंथ दोनों की सेम बढ़ेगी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, देखो लकड़ी का एक गुटका है, ये लकड़ी का गुटका एक, उस पर रखा है अपने सिक्का और पानी में इस तरह से इसको रखा हुआ है। अभी देखो पानी पे आपकी लकड़ी की गुटकी पे सिक्का तैर रहा है पहले, जैसे ही सिक्के को, और क्वेश्चन कर रहा है सिक्के को डालने पर क्या होगा, ये एच किस प्रकार से बदलेगी और स्मॉल एल कैसे बदलेगी। तो आप सोचें इसमें जैसे अपन सिक्के को यहाँ से हटाएंगे, इसको अपन यहाँ से पानी में ड्रॉप कर देंगे, तो ड्रॉप करने पे क्या होगा, दो चेंज होंगे। एक तो ये जो वुडन पार्ट है ना वो तो यहाँ से बाहर निकलना है, इस, जब ये बाहर निकलेगा तो स्मॉल एल तो घट गया, बाहर निकलने से स्मॉल एल घट गया। दूसरा देखो, दूसरा पहले जो कॉइन है ना, इस कॉइन जो कि पहले तैर रहा है फ्लोटिंग केस में है, जब फ्लोटिंग केस में है तो इसने क्या कर रखा है, इसने अपने वेट के बराबर पानी को हटा रखा है। ध्यान सुनना, जब ये सिक्का फ्लोटिंग केस में है तो इसने अपने वेट के बराबर पानी को उठा रखा है, पर जैसे ही पानी में डूब जाता है तो इसने अपने खुद के वॉल्यूम के बराबर पानी को उठाया है। आप जानते हैं सिक्के का वॉल्यूम बहुत छोटा सा है, इसलिए जैसे ही अंदर गिरेगा तो बाद में उसने कम वॉल्यूम हटाया है, पहले इसने अधिक हटा रखा था और अधिक हटा रखा था तो इसकी एच ज्यादा थी, पर अब कम हटाएगा तो एच कम हो जाएगा, यानी दोनों ही घट जाएंगे, दोनों ही कम हो जाएंगे। यहाँ पे स्मॉल एल भी घटेगी और एच भी घट जाएगी, तो आपका आंसर क्या होगा, दोनों डिक्रीज हो जाएंगे। ओके, बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन में, आइए क्वेश्चन नंबर 21।
तो 21 कह रहा है कि there are two identical small holes of area of cross section A on the opposite sides. Question आप पढ़ लेना, मैं इसका बता दूं आपको सारांश। जैसे ये हमारे पास एक कंटेनर है, इसमें आपने लिक्विड भर रखा है और स्मॉल एच हाइट की गैप पे दो होल कर रखे हैं, एक होल यहां कर रखा है, एक होल यहां कर रखा है, दिख रहे हैं। अब ये होल नीचे है तो ये तो इसकी जो हाइट ज्यादा है, इसकी डेप्थ कम है, इसकी डेप्थ ज्यादा है। तो जो पानी यहां से निकलेगा, मान लो उसकी स्पीड कितनी we one है, जो पानी यहां से निकलता उसकी स्पीड कितनी we to है, तो निश्चित रूप से we one का मान बड़ा है, we to छोटा है। We one कितना रूट टू जी एच, ये है ना, जो भी पहले पहले डिस्कस किया था उसके आधार पर। तो we one यहाँ बड़ा है, we to छोटा है, तो एक तो पता लगा इसमें कि we one का मान we to से बड़ा है। ओके, अब जैसे पानी यहाँ से बाहर निकलेगा, आप सिंपल जैसे सोचो एक कंटेनर है, उसको रखें अपन स्मूथ सरफेस पे और एक होल कर दें पानी का। जैसे पानी निकलता है तो आप देखते हैं पूरा का पूरा जो सिस्टम है वो पीछे, जैसे सिंपल आपने कई बार ऐसा एग्जांपल देखा होगा कि गुब्बारा है उसको पानी से भर लें अपन, और अचानक गुब्बारा क्या फूट जाता है, तो फूटते क्या हो, जिस तरफ पानी निकलता है उसके ठीक पीछे क्या गुब्बारा है ना वो भागता है। वही केस है ये, वही केस है सिंपल। तो इसमें we one से जब पानी यहां से बाहर निकलता है तो यहां से कितना, देखो जब पानी इस तरफ बाहर निकलता है तो फोर्स इस तरफ लगता है, जब पानी इस तरफ निकलता है तो फोर्स इस तरफ लगता है। ये दो फोर्स यहाँ पे डेवलप हो रहे हैं। अब ये वेलोसिटी अधिक है, ये वेलोसिटी कम है, इसलिए ये फोर्स बड़ा है, ये फोर्स छोटा है। तो मान लो यहाँ फोर्स लग रहा है कौन सा, ये एफ वन, इसको मान लो फोर्स कौन सा आपका एफ टू, तो नेट फोर्स कौन सा आएगा, F one minus F two आएगा। ध्यान दो, एफ जो नेट है इसका वो है बच्चों एफ वन माइनस कौन सा एफ टू। अब एफ वन एफ टू है क्या, वो अपन यहां से निकालते हैं, rate of change of momentum से फोर्स निकालते हैं। कैसे देखें, मान लो ये कोई एक होल था यहां पर और इससे पानी यहां से बाहर निकल रहा है, इसका क्रॉस सेक्शन मान लेता हूं कितना ए, वेलोसिटी कितनी है वी, जो लिक्विड यहां से निकलता उसकी डेंसिटी कितनी रो है। तो फोर्स अपन कहते हैं, तो फोर्स देखो है कितना, फोर्स एफ बराबर है डीपी बाई डी टी, तो डीपी बाई डी टी, ये लो साहब D by D T, P कितना है M into V, M into V, V मतलब वॉल्यूम, मैं इसको तो बदलता हूं, एम मास कितना है रो इंटू वॉल्यूम। मान लो अपने पास छोटा सा क्रॉस सेक्शन है, उसकी लंबाई कितनी बहुत छोटी है, मान लो एल लेंथ है उसकी, तो मैं उसको ऐसे कहता हूं कि एल लेंथ, तो एरिया तो है रो ए इंटू एल है ना, पी निकालना था इंटू we, we constant से बाहर निकल रहा है, ये हमारे पास वैल्यू आई। अब देखो रो कांस्टेंट है, ए भी कांस्टेंट है, वी भी कांस्टेंट, इसको बाहर ले लो, तो हमारे पास वैल्यू कितनी है रो ए और वी इंटू कितना D L upon D T, और D L upon D T भी क्या बन गया, इसकी स्पीड बन गई। तो कुल मिलाकर के rho A into V square इतना फोर्स लग रहा है किसी होल से पानी निकलने पर एक तरफ से निकलने पर। तो ये फोर्स लगा देखो। अब, अब समझो कि हमने यहाँ पे दो फोर्स निकाले थे, तो मैंने अब इसका आंसर निकालना है, तो कितना रो ए वी स्क्वायर, रो और वे दोनों ही होल के बराबर है। और क्वेश्चन क्या कर रहा है कि इसका होल का एरिया कितना है, स्मॉल ए। तो देखो एफ वन कितना लिखूं, rho A V one square, F two कितना, रो ए वी टू स्क्वायर, जिसमें से रो और ए अपन ले लें कॉमन, तो कितनी वैल्यू आ गई, वी वन स्क्वायर माइनस कौन सा, वी टू स्क्वायर। ये इसका फोर्स आ गया, देखो समझे क्या, ये इसका फोर्स आ गया, बात सही है। अब सुनो, अब हमें इस v1 और v2 की वैल्यू है ना, v1 square minus v2 square value find करनी है। एक बात अभी आपको मैंने सिखाई थी कि जैसे ही उस कंटेनर, मान लो कोई कंटेनर था हमारे पास, इस कंटेनर में H, मान लो इसको अपन ने पानी से भरा हुआ है किसी कंटेनर को इस तरह से, और ये यहां तक मान लो पानी भरा हुआ है और ये H है, स्मॉल h, पानी यहां से निकलता, उसकी स्पीड क्या थी, मैं कहता फ्री फॉलिंग बॉडी की तरह से है। जब ये फ्री फॉलिंग बॉडी की तरह से, तो यहां पर भी आप देखो, बैक आओ और देखो इसमें कि मान लो यहां से पानी निकल रहा, उसकी स्पीड कितनी v2 है और यहां से कितनी v1 है, तो v1 तो बड़ी है। तो आप ऐसे मान लो कि कोई पत्थर यहां से निकलता है, आपने v2 से कोई पत्थर छोड़ा, फिर वो h ऊंचाई से गिर रहा है, तो स्पीड कितनी आएगी? बिल्कुल सही सी बात है, आप यहां पर भी उसी इक्वेशन का काम ले सकते हो। देखो तो क्या लिखूं, देखो मैं v1 square equal to कौन सा, v2 square plus two G H, बस। तो आप अब देखो v1 square minus v2 square बराबर कितना, टू जी एच काम ले सकते हो आप, इसको यहां से हटा सकते हो। और क्या लिखूं देखो, ये बन गया रो ए इंटू कितना, टू जी एच, बस आपका आंसर तैयार है, two A rho G H, two A rho G H, ये लो साहब इसका आंसर। बिल्कुल देखो इसमें कोई इश्यू नहीं है, एक होल है तो अब क्वेश्चन आते हैं, यहाँ होल कर रखा है और पूछेंगे कि इस ब्लॉक को या इस कंटेनर को यहीं रखने के लिए आपको कम से कम कितना बल लगाना पड़ेगा, दो होल कर दिए तो नेट निकाल लो, इतना बल लगाना पड़ेगा बस। ओके, आते हैं क्वेश्चन नंबर 22 पे, आ जाओ भाई। इसमें कह रहा है किसी घर्षणहीन नली जिसका अनुप्रस्थ काट दे रखा है अपने को, वो इस तरह से बदल रहा है, जल से बाहर निकल रहा है, तो आपसे पूछा है कि इस नली के अलोंग जो दाब P है वो किस प्रकार से चेंज हो रहा है, प्रेशर का बदलाव किस प्रकार से है वो आपसे पूछा है। देखो इसमें मान लो ये अपने पास एक नली है, ये नली है साहब, इसमें पानी यहां से इंटर कर रहा है और यहां से बाहर निकल रहा है। आपको इसमें क्या पता है, देखो कि यहां पर जो पानी की स्पीड मान लो V1 है और यहां पे पानी की स्पीड कितनी है V2, बात क्लियर। और यहां का क्रॉस सेक्शन एरिया कितना है बच्चों A1, और यहां का क्रॉस सेक्शन एरिया कितना है A2 है। आपको दिख रहा है साफ साफ इसमें कि A2 छोटा है A1 बड़ा है, दिख रहा है ना। तो गो, तो कंटिन्यूटी इक्वेशन के अनुसार अपन कहते हैं कि Q बराबर कितना A into V, और वह है कैसा कांस्टेंट। अब इससे अपन निकालते हैं V बराबर कितना वन अपॉन A। तो अपन ये जानते हैं इसमें कि जहां पर एरिया ज्यादा होगा वहां स्पीड कैसी कम होगी, तो स्पीड जहां का एरिया बड़ा वहां स्पीड कम होगी। अब देखो ये V2 है ना, पता है कि A2 का मान कैसा A1 से छोटा, बिल्कुल ठीक है, तो V2 का मान कितना V1 से बड़ा, ये भी ठीक है। अब बर्नौली की थ्योरम क्या कहती है, आप जानते हैं उसमें बर्नौली के अनुसार ये तो दो ही तो बड़ी इसमें है, एक तो पहला तो क्या था कंटिन्यूटी इक्वेशन, और सेकंड है कौन सी बर्नौली इक्वेशन, और ये कहती है इसके अकॉर्डिंग क्या कि प्रेशर एनर्जी प्लस कौन सा ये काइनेटिक एनर्जी प्लस कितना रो जी एच, इन तीनों का सम हमेशा क्या रहता है कांस्टेंट रहता है। बस ये तो बात है। अब आप देखो यहाँ ये पाइप किस प्रकार का हॉरिजॉन्टल है, इसके हॉरिजॉन्टल होने पे एस तो कांस्टेंट है, एस तो कांस्टेंट है बिल्कुल। अब ओनली क्या हुआ कि P plus half rho V square बराबर क्या कांस्टेंट आ गया। तो अब इसमें जहां वेलोसिटी बड़ी है वहां प्रेशर कम, जहां वेलोसिटी बड़ी वहां प्रेशर कम होगा। अब सोचो देखो यहां से यहां तक क्रॉस सेक्शन कांस्टेंट है, वेलोसिटी भी कैसी कांस्टेंट है, तो प्रेशर भी यहां पे कांस्टेंट है, पर इस बीच वाले भाग बदलाव होगा, फिर वापस बदलाव मान है वो कांस्टेंट रहेगा। तो ग्राफ जो इसका बनाओगे आप देखो ग्राफ इसका मन बनाएंगे ऐसे, तो <clears throat> यहां देखो प्रेशर मान लो इस वाले भाग का प्रेशर मैं P1 मान रहा हूं और यहां वाले भाग का प्रेशर कितना मैं P2 मान रहा हूं। यहां की वेलोसिटी कम है तो प्रेशर कैसा ज्यादा, यहां प्रेशर बड़ा है और यहां तक कांस्टेंट, तो ग्राफ इसका ये बना, ग्राफ इसका तो ये बन गया ऐसा। इस वाले भाग में फिर घटेगा ये यूं, फिर वापस कांस्टेंट है, ये लो साहब। बिल्कुल इस बीच वाले भाग में यहाँ पे इसमें कुछ बदलाव होगा, इस तरफ प्रेशर कैसा कम है या ज्यादा, वेलोसिटी कम दाब ज्यादा, बिल्कुल ठीक है, आराम से हो जाएगा क्वेश्चन। बढ़े आगे, वेरी गुड। तो देखो बाकी जितने भी आपके फ्लूइड डायनामिक्स के क्वेश्चंस है ना, उसमें बर्नौली में तो दो चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट है, एक तो सीई और कौन सा बीई। पहले आप लगा दो सीई, उससे निकालो वेलोसिटी और उसके आधार पर फिर बर्नौली का उपयोग करो और क्वेश्चन है वो टिक करो। ओके, बढ़े आगे आ जाओ। तो क्वेश्चन 23, इसमें पहले आप देखो क्वेश्चन सामान्य सा है, यहाँ पे कोई एक तरल पदार्थ है, कोई फ्लूइड है, कोई लिक्विड है, उस पर एक मोमबत्ती रखी हुई है और कैसे रखी है उसका एल भाग ऊपर है, एल भाग नीचे है। यानी आप सोचो देखो कि इसका 50% वॉल्यूम कैसा है बाहर की तरफ है और 50% कैसा इसके भीतर है।
और ये इसकी फ्लोटिंग कंडीशन को दर्शाता है, ये इसकी डेंसिटी के अनुसार है। अब जब जब ये रहा रहेगी, मान लो मैं ऐसे कह दूं कि इसकी जो लंबाई है ना, ध्यान सुनना आप अच्छे से, मान लो मैं इसकी लंबाई को मान लो कितना कि 20 सेंटीमीटर इसकी लंबाई है, एक ऐसे एग्जांपल ले रहा हूं, 20 सेंटीमीटर है। अगर मान लो 20 सेंटीमीटर है तो 5 सेंटीमीटर ऊपर 5 कैसे नीचे है, बात सही है। अब मान लो कि इसकी 2 सेंटीमीटर लंबाई हो पिघल गई तो बची कितनी, 18 सेंटीमीटर। अब भी इसको यहां तैरने के लिए, बैलेंस रखने के लिए निश्चित रूप से क्या होगा, उसका आधा पार्ट ऊपर आधा पार्ट कैसा नीचे रहेगा। बिल्कुल सिंपल सी कहानी है, बात सुन लो अच्छे से। अगर मैं कहता हूं कि 2 सेंटीमीटर पिघल गई, बची कितनी 18, तो कितने 9 सेंटीमीटर बाहर 9 नीचे 9 इसके अंदर, अंदर रहेगी। मान लो 10 सेंटीमीटर है वो पिघल गई, बची कितनी 10 सेंटीमीटर, तो 5 बाहर 5 भीतर रही। बस यही बात है इसमें। तो कह रहा है 2 सेंटीमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से मान लो जल रही है, तो शेष बची कितनी और फिर कैसे आपको दिखा उसके अनुसार है। तो मान लो 2 सेंटीमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से अगर ये जल चुकी है तो बची कितनी 18, तो 9 सेंटीमीटर बाहर 9 सेंटीमीटर अंदर, तो ऊपर का सिरा नीचे गया कि ऊपर गया, नीचे गया, और प्रति घंटे 1 सेंटीमीटर नीचे जा रहा है। और इसको वैसे इक्वेशन से करते हो तो वो अलग कहानी है, बाकी साफ दिख रहा है तो कोई मतलब नहीं, आप इसको ऐसे करेंगे। Okay, thank you. Next question 24, इसमें है एक पिंड किसी द्रव में तैर रहा है, दोनों की डेंसिटी कैसी इक्वल है, यदि पिंड को थोड़ा सा नीचे की ओर दबा करके छोड़ दिया जाए तो ये पिंड क्या करेगा। देखो क्वेश्चन है, a body is just floating. Just floating कब होता है, जब दोनों की डेंसिटी कैसी सेम है, लिक्विड की और दोनों की डेंसिटी कैसी इक्वल है, और दे भी रखा है देयर डेंसिटीज आर इक्वल, बिल्कुल दे रखा है इसका। और डेंसिटी के इक्वल होने पे जस्ट मतलब बिल्कुल, यानी उसका पूरा का पूरा भाग डूबे हुए तैर रहा है। इसकी कंडीशन देखो इस तरह से है, मान लो ये कोई ब्लॉक है, ये ब्लॉक है, तो ये किस तरह से तैर रहा है देखो यूं, ये पूरा का पूरा भाग कैसा है इस तरह से देखो आप, जस्ट फ्लोटिंग है। और नेट फोर्स कितना है इसको, इसका जीरो है। अब क्वेश्चन कह रहा है कि अगर मैं इस ब्लॉक को थोड़ा सा धक्का दूं, यहां थोड़ा धक्का दूं इसको, हल्का सा इसको धक्का देके छोड़ दूं, अगर मान लो इसको हल्का सा धक्का मतलब आपने इसको कोई आरंभिक वेग प्रदान कर दिया भाई। अब जब इसको आरंभिक वेग प्रदान कर दिया, नेट फोर्स जीरो है, तो न्यूटन्स लॉ कहता है कि अगर इसका नेट वेट नेट फोर्स जीरो है और आपने इसको कोई कांस्टेंट स्पीड प्रोवाइड कर दी तो क्या करेगा भाई ये, ये तो उसी स्पीड से लगातार उसी दिशा में गति करना पसंद करेगा और गति करता रहेगा, तो जस्ट फिर क्या करेगा, लास्ट में पेंदे पे जाकर के टकराएगा। तो आपका आंसर क्या होगा, दोलन करने लगा, तली तक डूब जाएगा, बिल्कुल सिंक टू द बॉटम.
Sink to to the bottom. Okay, अब आते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 25 पे। देखो भाई, ये क्वेश्चन क्या कर रहा है कि एक हमारे पास if m1 gram of a substance with specific gravity S1 is mixed with m2 gram of a substance with specific gravity S2 and then the substances are used to make an alloy. दो अलग-अलग सबस्टांस ने मिक्स कर दिया, what will be the specific gravity of the alloy? तो उस मिश्र धातु की एलॉय की स्पेसिफिक ग्रेविटी कितनी होगी, यानी रो मिक्सर आपसे पूछ लिया। देखो भाई, रो मिक्सर क्या होता है, रो मिक्सर क्या होता है बोलो। रो मिक्सर होता है M net upon V net. Total mass कितना है, टोटल वॉल्यूम कितना है, वो इसकी बन गई स्पेसिफिक, इसका रो मिक्सर बन गया भाई। ओके, अब इसका मान निकालना है। हमारे पास दो तरह के थे यहाँ पर मिक्सचर। बोला पहले का मास कितना m1 है, दूसरे का मास कितना है m2। ये लो साहब, तो कुल मास कितना हुआ m1 प्लस m2। बिल्कुल दिक्कत है, कोई दिक्कत नहीं है भाई। अब वी नेट आपको निकालना है, तो वी होता है क्या, वॉल्यूम है कितना, अपन जानते हैं मास इक्वल टू होता है डेंसिटी इनटू वॉल्यूम। तो वॉल्यूम कितना, मास अपॉन डेंसिटी। तो अगर मैं फर्स्ट का वॉल्यूम पूछूं तो कितना m1 अपॉन कितना s1 प्लस कौन सा बच्चों m2 अपॉन s2। अब ये सारे के सारे कहानी कैसी स्पेसिफिक ग्रेविटी के रूप में ही है, तो ये डेंसिटी भी कैसी आपकी स्पेसिफिक के रूप में यानी आपेक्षिक के रूप में ही आएगी। तो आंसर आपका रेडी है, चेक कर लो, यही ऑप्शन आपको कहेंगे मिलेगा। देखो m1 प्लस m2 अपॉन कितना m1 by S1 plus m2 by S2, तो m1 प्लस m2 है ही, और अपॉन क्या है ये, तो आपका आंसर कौन सा हो गया सेकंड। ठीक है, बढ़े आगे भी। ओके, क्वेश्चन नंबर 26। 26 में क्या कर रहा है कि जब एक पिंड को स्प्रिंग तुला से अपन हवा में लटकाते हैं तो स्प्रिंग तुला का पाठ्यांक कितना 60 न्यूटन है। जब इसी पिंड को पानी के अंदर डुबोते हैं तो पाठ्यांक कितना 40 न्यूटन है। तो पिंड का विशिष्ट गुरुत्व कितना है, ये हमने अभी आपको सिखाया था कुछ देर पहले। देखो मैंने आपको सिखाया था अभी कुछ देर पहले कि W डैश बराबर क्या था, W इंटू वन माइनस कितना स्मॉल आर। फिर ये भी सिखाया था कि स्मॉल आर है क्या, स्मॉल आर हमने क्या किया था, ये, ये था आपका रो। एक सेकंड देखो, ध्यान दे भाई, स्मॉल आर क्या था, ये था अभी अपने ओनली क्या है, पानी है ना, तो बॉडी का वाटर के रेस्पेक्ट में है, और इसको अपन ने फिर फाइंड भी क्या था, W upon W minus W dash, याद करो, बताओ आर क्या है, ये बॉडी का वाटर के सापेक्ष, तो पूछा क्या पिंड का विशिष्ट गुरुत्व है, तो बॉडी का वाटर के सापेक्ष आपको ये तो स्मॉल आर पूछा है, हेलो भाई कर दो, डब्ल्यू क्या था बताओ मुझे, 60 अपॉन कितना 60 माइनस कौन सा 40, तो आपका आंसर कितना है 60 अपॉन कितना बच्चों 20, तो कितना 3 आंसर आ गया। ये इसकी स्पेसिफिक ग्रेविटी है और आंसर आपका 3 कहाँ है, येलो, कोई समस्या नहीं है, कर लेंगे, बोलो भाई सही है, ओके बढ़े आगे आ जाओ। आपका स्वागत है क्वेश्चन नंबर 27 में। तो इसमें है क्वेश्चन, एक कैपिटल डी डेंसिटी का कोई ठोस है, वो स्मॉल डी के डेंसिटी लिक्विड में तैर रहा है, यदि ठोस का वी आयतन द्रव में डूबा हुआ है और कैपिटल वी ठोस का कुल आयतन हो तो V upon capital V का रेशियो कितना है। प्रश्न एक बार फिर देख लें, प्रश्न सामान्य सा है पर इस प्रकार क्वेश्चन है वो NEET है या एनटीए पूछता है, देख लें अच्छे से कि ठोस की डेंसिटी कितनी कैपिटल डी है और लिक्विड की कितनी है स्मॉल डी। फिर आपने उस ठोस को किसी लिक्विड में ड्रॉप कर रखा है, डुबा रखा है, और कुछ उसका वॉल्यूम है वो डुबा हुआ है अंदर, वो कितना स्मॉल we है और कुल आयतन कितना उसका कैपिटल वी है। आ जाओ साहब, क्वेश्चन इस तरह से है कि मान लो ये कोई हमारे पास एक कंटेनर है और इसमें ये लिक्विड है वो भरा हुआ है, और फिर हमने एक ले लिया कोई क्यूब, घन मान लो ये, और इस घन का पूरे का वॉल्यूम वो तो है कैपिटल वी, और जो वॉल्यूम इसमें डूबा हुआ है, एक मिनट देखिए डूबा हुआ है कि बाहर वाला, डूबा हुआ, जो डूबा हुआ वॉल्यूम है ना ये वाला, वो हमारे पास कितना है, छोटा भी है, वो छोटा भी है। और ब्लॉक है इसकी डेंसिटी कितनी है कैपिटल डी, और लिक्विड की डेंसिटी कितनी है छोटी डी, ये भी आपको बोला हुआ है। और केस किस प्रकार का फ्लोटिंग का है, साम्यावस्था में है। साम्यावस्था तभी आती है जब इस पर जो इसका ब्लॉक का खुद का वेट डब्ल्यू है उतना ही बच्चों इस पे क्या लग रहा है, बायोन्सी फोर्स लग रहा है। जितना इसका एम जी है उतना ही क्या लग रहा है इस पे एम डैश इंटू जी लग रहा है। बात इतनी सी, बस इसको बैलेंस करना है। बैलेंस करते ही आपका जो इच्छित आंसर है वो आपको मिलेगा। तो इसको बराबर करो ना, तो एम जी यानी एम जी बराबर कौन सा, एम डैश इंटू जी। बोलो साहब एम जी में एम कितना, बोलो इसका ब्लॉक का पूरे का मास है वो है कितना, रो, रो तो कितना, तो कैपिटल डी इंटू वॉल्यूम, इसका पूरा वॉल्यूम इंटू कितना साहब जी बराबर एम डैश, एम डैश है लिक्विड जो हटाया उसका वॉल्यूम, तो उसने चूंकि देखो उसकी डेंसिटी कितनी है स्मॉल डी, और वॉल्यूम इसने कितना हटाया, जितना ये अंदर डूबा हुआ उतना उसने हटा रखा है, तो कितना छोटा वी इंटू कितना जी, जी से जी कैंसिल, आपका आंसर रेडी है। और आपसे पूछा इसमें क्या था कि small v upon capital V, इसका आंसर कितना है, तो small v upon capital V कितना हुआ, कैपिटल डी अपॉन छोटा डी, तो बड़ा डॉन अपॉन छोटा डॉन, ये इसका आंसर आ गया। देखो चेक कर ले आंसर अपन, पूछा हमसे क्या था we upon this, तो क्या हुआ देखो बड़ा डॉन अपॉन छोटा डॉन, तो आंसर इसका है सेकंड। ओके बढ़े आगे भाई, आइयो क्वेश्चन नंबर 28। 28 में आपसे पूछा है कि एक एक समान प्रत्यास्थ पट, कोई हमारे पास एक इलास्टिक प्लांक है, उसका क्रॉस सेक्शन कितना एस है, एक सिरे पर नियत बल एफ नॉट के प्रभाव में गति करता है, तो और पट का यंग प्रत्यास्थता गुणांक वाई हो तो बल की दिशा में उत्पन्न विकृति कितनी है, ये हमें क्वेश्चन सॉल्व करना है। ठीक है भाई, जो अपन कर रहे थे सॉल्व कौन सा क्वेश्चन नंबर 28, 28। तो अब हमें इसमें ओनली फाइंड करना क्या है, टी निकालना है। अब एक तो टी आप इसमें एम एस की वैल्यू पुट करके फिर निकाल सकते हो, या आप इससे भी ज्ञात कर सकते हो। अगर इसकी लंबाई कितनी एक्स है तो लंबाई कितनी हुई एल माइनस एक्स, ये वाला पीछे वाला हिस्सा, ये वाला, ये इसकी लंबाई कितनी है एल माइनस एक्स। और जैसे अपन क्वेश्चन करते हैं ना, रस्सी में तनाव निकालते हैं, तो यहां से निकालना थोड़ा इजी रहता है, इससे भी वही आएगा, पर इससे निकालते तो कितना आता, वो होता टी बराबर इस पीछे वाले भाग का मास इंटू ए। तो पीछे वाले भाग का मास कितना देखो, ये मैं कर दूं एम बाई एल, इकाई लंबाई का द्रव्यमान इंटू लंबाई कितनी एल माइनस एक्स, ओके, और ए कितना है बच्चों एफ नॉट अपॉन एम, बस ये लो एम से एम कैंसिल। इसको मैं अब वापस लिखूं तो ये हो गया एक तरह से वन माइनस कितना एक्स अपॉन एल और इंटू एफ नॉट, ये इतना तनाव बल है। अब ये तनाव बल क्या करेगा, इस छोटे से अल्पांश की लंबाई को बढ़ाएगा। तो लंबाई कैसे बढ़ेगी वो अपन निकालते हैं। अब चेक करो, तो यंग्स मॉडुलस की डेफिनेशन उसके अकॉर्डिंग अपन देखें तो भूल जाते हैं तो अपन जानते हैं वाई इक्वल टू कौन सा मांगीलाल, यानी फोर्स एफ इंटू कितना एल अपॉन कितना Y, sorry A into delta L. आपको तो डेल्टा एल निकालना ना, ये डेल्टा एल बराबर कितना एफ इंटू एल अपॉन कितना बच्चों वाई इंटू ए। बस अब ये तो सामान्य फॉर्मूला है, हमें करना क्या है, इस डी एक्स हमारे पास छोटा सेगमेंट है, इस डी एक्स पर तनाव कितना कैपिटल टी है और उस तनाव टी से इसकी लेंथ है वो बढ़ानी है। तो मान लो इसकी लंबाई डी एल से बढ़ी, किसकी डी एक्स की, तो एफ तो कितना है, तो टी, टी हमारे पास है कितना वो, और बाकी सब ले लें अपन यहां से कांस्टेंट, तो वाई तो वन अपॉन वाई ए तो यहां से ले रहा हूं बाहर, और लंबाई जिसकी आप बढ़ाना चाह रहे हो, यानी ऐसे करूंगा टी इंटू एल का मतलब डी एक्स, थोड़ा ध्यान दें इसमें बस। हम इस डी एक्स लंबाई के सेगमेंट की लेंथ बढ़ाना चाह रहे हैं, किससे, टी से। ओके, अब वैल्यू पुट कर दो, तो देखो टी हमारे पास कितना है पड़ा है देखो, यानी one upon Y into A तो यहां कर दूं, और उसमें से एफ नोट को अपन ले लें ऊपर। अब शेष क्या रहा, वन माइनस कितना देखो x into L into D X, बस ये डी एक्स था ही। अब इसका कर दो आप प्रॉपर क्या इंटीग्रेशन, जिससे कि पूरी लंबाई में कितनी वृद्धि है वो आपको मिल जाएगी। तो डी एल का करो इंटीग्रेशन और यहां कर दो इसका इंटीग्रेशन, ये तो जीरो से कितना जो लंबाई मान लो डेल्टा एल कुल बढ़ेगी, और ये कितनी है जीरो से एल तक कर दो, बस आ जाओ। ये है एफ नोट अपॉन कितना Y into A, yes one D X है तो डी एक्स का कितना हुआ एक्स, फिर कितना हुआ ये एक्स स्क्वायर बाई टू, तो वन अपॉन एल तो पहले से है, ये हो गया आपका एक्स स्क्वायर अपॉन कितना टू, बस लिमिट क्या थी जीरो से कैपिटल एल तक। अब इसको पुट करेंगे आप तो जीरो है लोअर लिमिट, आपने यहाँ पुट किया कितना एल, फिर यहाँ कितना L square upon L, L से एल कट गया तो एल माइनस कितना एल बाई टू, तो एल बाई टू बचा, वो यहां से आ गया। ओके, तो हमारे पास वैल्यू कितनी आई देखो, F naught upon two Y A, F naught, और यहां क्या था देखो L minus L by two, तो ये L, F naught L upon two Y A, ये हमारे पास है क्या change in length delta L. पूछी क्या अपने को, पूछी इसमें स्ट्रेन पूछी है, तो स्ट्रेन क्या कर दोगे आप, डेल्टा एल अपॉन एल बराबर वो है एफ नोट अपॉन कितना बच्चों टू वाई इंटू ए। इस तरह से आप इसको सॉल्व करेंगे। ठीक है, बढ़ाएं क्वेश्चन में, पहले आंसर चेक कर लें इसका एक बार। तो कितना देखो F naught upon two. अच्छा, इसमें एरिया दे रखा है अपने को कौन सा, एस, तो आंसर आ गया इसका first F naught upon two S Y, F naught upon two S Y. Okay, थोड़ा क्वेश्चन लेंदी है, ऐसे क्वेश्चन NEET में नहीं आते हैं, फिर भी आए कोई बड़ी बात नहीं है, आप आराम से कर सकते हो। आइए क्वेश्चन नंबर 29 क्या है, एक लकड़ी के घन पर जब 200 ग्राम द्रव्यमान रखा जाता है तो ये घन पानी के अंदर तैरता है। मतलब ये लकड़ी का कोई घन है एक, मान लो अपने पास ये क्यूब है एक, क्वेश्चन ऐसा देखो, ये कोई क्यूब है और इस पर 200 ग्राम का कोई मास, आपने इस पर कोई मास रख दिया है, ये स्मॉल एम, और है कितना वैसे 200 ग्राम, तो ये घन पानी के अंदर तैरता है, यानी ये पानी में तैर रहा है, ये पानी में तैर रहा है। बात सही है, ओके। अब कह रहा है जब ये द्रव्यमान हटा लेते हैं तो घन पानी की सतह से 2 सेंटीमीटर ऊपर उठ जाता है, यानी जैसे इसको आप हटा देते हो, हटाते ही ये थोड़ा सा बाहर निकल गया, और बाहर कितना निकला है उसको देखो कि जैसे इसको आपने हटाया, हटाने के पश्चात जो क्यूब बना ये, ये क्यूब इस तरह से बन गया, देखो यूं क्यूब है वो इस तरह से बन गया, और ये यहां से कितना पानी, मान लो थोड़ा पानी और था इसमें, हल्का सा मैंने ऊपर बना दिया इसको, ये 2 सेंटीमीटर बाहर निकल गया। आप सोचो कि 2 सेंटीमीटर बाहर निकला क्यों है, क्योंकि जैसे इसको आपने यहां से हटाया तो इसने अपने वेट के इक्वल, ध्यान सुनना, ये पहले तैर रहा था तो इसने अपने वेट के इक्वल लिक्विड को डिस्प्लेस कर रखा था, अब चूंकि इसको आपने हटा दिया है तो वो ही वापस बाहर निकल गया बस। तो अब आप क्या करेंगे, अगर मान लो मैं इस क्यूब की साइड को ए मान लो, ये भी ए मान लो, तो नीचे वाला एरिया कितना हुआ देखो, ये हो गया ए स्क्वायर, बात क्लियर। और फिर ये 2 सेंटीमीटर, तो वॉल्यूम कितना यहाँ पे चेंज हो रखा है, किसके कारण, due to the replacing of small M. तो स्मॉल एम पे देखो, आप देखो इससे पहले इस पे नीचे बल क्या था, ला एम जी था, उसके कारण लिक्विड है वो डिस्प्लेस किया हुआ था, वो आपको दे दिया भाई। तो लिख दो एम जी बराबर ये कितना देखो रो वाटर इंटू जो वॉल्यूम इसने डिस्प्लेस किया वो है कितना, तो ए स्क्वायर इंटू कितना 2 सेंटीमीटर से लंबाई जो आई 2 इंटू जी, हटा दो इसको, इससे खत्म करो। अब जी हमने हटा चुके हैं, बा, बाकी सारा कैसा सीजीएस में है, आ जाओ। एम कितना है तो 200 बराबर रो वाटर कितना सीजीएस में 1, और ये है ए स्क्वायर इंटू कितना 2, हटाओ इसको 2 से कितना हुआ 100, तो ए स्क्वायर हमारे पास कितना आ गया 100, तो ए कितना 10 सेंटीमीटर। येलो साहब यानी बात इतनी सी है कि स्मॉल एम पहले ऊपर था ना तो तैर रहा था, तो इसका वेट कितना था, एम जी था, और इसने अपने भार के बराबर, अपने भार के बराबर, अपने वेट के इक्वल पानी को हटा रखा था, और फिर इसने जैसे हटाया तो उसकी मात्रा देने के लिए आपको बोला गया कि क्यूब है वो दो सेंटीमीटर ऊपर डिस्प्लेस हो जा रहा है, आपने उसका यूज किया, आंसर आ गया, वेरी गुड। आइए क्वेश्चन थर्टी में आ जाओ। इसमें है water stands up to a height h behind the vertical wall of a dam. जैसे मान लो ये कोई एक डैम है, ओके, और वैसे डैम में जो दीवार इस तरह से होती है, बाहर की दीवार थोड़ी सी यूं बना रखी होती है। यहां मान लो आपने एच हाइट तक पानी है वो इसमें है। जब एच हाइट तक पानी है तो प्यारे बच्चों इसमें जो एवरेज प्रेशर है, जो एवरेज प्रेशर है वो तो कितना है, वो है rho g h by two. Average pressure इस वाल पर कितना, rho g h by two है। अच्छा, फिर कह रहा है कि what is the net horizontal force pushing, force pushing the dam down by the stream if width of the dam is sigma. जो ये डैम है इसके देखो हाइट तो जहां तक पानी है वो तो कितनी एच है, मान लो इसकी विड्थ, ध्यान सुनना, ये विड्थ ये दे दी अपने को कितनी सिग्मा दे दी, विड्थ के सिग्मा होने पे जो ये सरफेस जिसपे पानी संपर्क में है उसका अपन निकालते हैं एरिया, वो है कितना देखो एच इंटू सिग्मा। इस एरिया पे ये फोर्स लगा रहा है प्रेशर, तो प्रेशर से फोर्स कितना आता है, प्रेशर से फोर्स एफ इक्वल टू है वो है आपका डेल्टा पी इंटू कौन सा एरिया, यानी प्रेशर आपने फाइंड कर रखा ही है, तो कितना देखो प्रेशर है rho g h by two into यह एच इंटू सिग्मा, बस आपका आंसर आ गया। कितना आंसर देखो रो जी ये इंटू है ही, मैंने थोड़ी सी गड़बड़ कर दिया, एक मिनट वापिस मैं थोड़ा सा इसको वैल्यू सही रख दूं। देखो कितना है डेल्टा पी हमारे पास है rho g h upon two into A कितना है बच्चों h into sigma, h into sigma है, तो आपका आंसर है एक बटा दो rho sigma g h square. बस आंसर कौन सा, सेकंड। बिल्कुल इसमें एवरेज प्रेशर बहुत से प्रश्नों को सॉल्व करने पे आपकी हेल्प करता है, इसलिए एवरेज प्रेशर हमेशा याद रखें ऐसे प्रश्नों में। आइए भाई प्रश्न संख्या थर्टी वन, एक लकड़ी की गुटकी को झील के पैंदे पे ला करके छोड़ देते हैं तो ये क्या करेगा। जैसे मान लो ये तो है पानी की कोई झील है, और आपने क्या किया भाई, आपने एक लकड़ी का गुटका था जो पहले बाहर था उसको आपने अंदर ला करके छोड़ दिया। अब इसकी डेंसिटी, लकड़ी की डेंसिटी, अब छोड़ेंगे तो देखो निश्चित रूप से इसका नीचे फोर्स कौन सा mg है, ऊपर फोर्स कौन सा बायंसी फोर्स है, या बायंसी फोर्स बड़ा है mg छोटा है। तो जैसे इसको छोड़ेंगे और मान लो इसका मास कितना स्मॉल एम है, तो ये ऊपर की तरफ जाएगा, ये इसका ए एक्सेलरेशन होगा। बोलो कोई बात नहीं, इसमें तो एक ऐसे आएगा, आपने सीखा था ये मोशन प्रोड्यूसिंग फोर्स कौन सा, बायंसिंग फोर्स माइनस कितना बच्चों mg अपॉन मास m, तो ये b बाई एम माइनस कौन सा g, ये इसका a होगा। और कैसा है, कांस्टेंट है। क्यों, देखो आप mg कांस्टेंट है, बायंसी फोर्स भी कैसा कांस्टेंट है, तो ये कांस्टेंट एक्सेलरेशन से क्या करेगा, ऊपर की तरफ जाएगा। तो कांस्टेंट त्वरण से ऊपर जाएगा, घटते हुए से नहीं, नियत से, नियत त्वरण से कैसा होगा, ऊपर उठेगा। ऊपर तो उठेगा पर कैसे उठेगा, नियत त्वरण से। तो आंसर आपका कौन सा है, फर्स्ट। ठीक है, बढ़े क्वेश्चन आगे नेक्स्ट में आइए क्वेश्चन 32। तो 32 क्वेश्चन भी अपने आप में एक विशेष प्रश्न है और इसकी थ्योरी अपन अब कर चुके हैं, इसलिए अब हमें समय कम लगेगा। क्वेश्चन कैसा है कि एक बेलनाकार कोई बर्तन है, डी डेंसिटी के नॉन विस्कस लिक्विड से भरा हुआ है, उसमें कितने हाइट तक, एच नोट तक भरा हुआ है। इस बर्तन की तली से एच नोट ऊंचाई पर एक सुराख किया गया है, इस सुराख से निकलते हुए द्रव्य का वेग कितना है। ओके देखो तो एक क्वेश्चन है, इसमें पानी भरा हुआ है, अब क्या दे रखी है उसको चेक करो। A cylinder is filled with a non viscous liquid of density D, तो जो लिक्विड है उसकी डेंसिटी कितनी है, डी है भाई, कोई दिक्कत नहीं है। और to a height H naught, और ये कितनी हाइट तक आपने भर रखा है, ये एच नोट तक भरा हुआ है, ये भी ठीक है। And a hole is made at a height H one from the bottom, यहां से एच नोट, सॉरी कितनी है ये, एच वन ऊंचाई पर, यहां से एच वन ऊंचाई पर आपने होल कर रखा है, तो जो यहां से पानी बाहर निकलेगा उसकी हमें स्पीड है ना वो पूछी है। तो अपन जानते हैं ये हाइट कितनी है, ये इंपॉर्टेंट है, ये हाइट कितनी हुई, ये है एच नॉट माइनस कितनी एच वन। तो वेलोसिटी ऑफ इफ्लक्स अपन जानते हैं कितना, ये है रूट टू जी एच, कौन सा ये वाला, ये है मेरे प्यारे बच्चों एच नॉट माइनस का एच वन, इसका रूट, ये इसका आंसर आ गया two G H naught minus H one. Okay, thirty two भी कंप्लीट है क्वेश्चन, बिल्कुल आसान। इसकी थ्योरी अपन पहले, अब देखो हमने लगभग सारे प्रश्नों की थ्योरी पढ़ ली है, अब आगे प्रश्न आसानी से हो जाएंगे, टाइम अब अपना कंज्यूम कम होने वाला है। आइए भाई क्वेश्चन संख्या 33, यहां कह रहा है अपने को सिंपल इसकी क्वेश्चन थ्योरी देखो आप, यहां वाला पोर्शन देखो, यहाँ पे इसका क्रॉस सेक्शन एरिया ज्यादा है, यहाँ पे कैसा कम है, तो यहाँ प्रेशर देखो, यहाँ की स्पीड को अपन सिंपल देखो मैं बता दूं कि इस पॉइंट पे इसकी स्पीड कितनी मान लो v1 है, यहाँ पे इसकी स्पीड मान लो कौन सी v2 है, यहाँ इसका प्रेशर कौन सा P1 है, यहाँ प्रेशर कैसा P2 है। गौर करो, जहां वेलोसिटी ज्यादा होती है वहां प्रेशर कम होता है। इसका मतलब ये P1 बड़ा है, P2 छोटा है, ये प्रेशर अधिक है, ये प्रेशर कम है, और लिक्विड इस तरह से फ्लो कर रहा है, लिक्विड ऐसे फ्लो कर रहा है। और हमको यहां पर क्या पूछा है, The diagram shows a venturimeter through which water is flowing. The speed of water at x is 2 centimeter per second. यहां दे रखी है अपने को स्पीड कितनी, 2 centimetre per second. The speed of water at y, और इस बिंदु पे v2 अपने को पूछा, यहां इस y वाले पॉइंट पे आपको स्पीड पूछी है और इनका प्रेशर डिफरेंस आपको दिया हुआ है। ध्यान देंगे आप, ये प्रेशर डिफरेंस को मेजर कर रहा है और प्रेशर डिफरेंस कौन सा, देखो प्रेशर यहाँ पे अधिक कौन सा है, P1 बड़ा है, तो P1 minus P2 बराबर कितना है बच्चों, रो जी एच है। ये आपको मिल चुका। अब ये जो आपको दे रखी है ट्यूब वो कैसी सेम हाइट पे है, तो एस तो कांस्टेंट ही है ना। अब आप ओनली क्या करेंगे, यहां से यहां लगाएंगे बर्नौली थ्योरम, और वो है कितने, देखो मैं यहां लिखूं तो कौन सा P1 plus कौन सा देखो हाफ रो V1 square बराबर कौन सा ये P2 और प्लस कौन सा हाफ रो V2 square. बस अगर मान लो मैं इसको सॉल्व करता हूं तो मेरे पास P2 उधर ले आऊं तो P1 minus कौन सा P2 बराबर इस वाले को उधर ले जाऊं तो मेरे पास हाफ ये रो और बन गया कौन सा V2 square minus कौन सा V1 square, या अकेले रख सकते हो। अब ये वैल्यू आपको दे रखी है, ये वाली पुट कर दो, यहाँ इसमें V1 दे रखा है, V2 आपको पूछा है, इक्वेशन तैयार हो चुकी है, कैलकुलेशन आप स्वयं करेंगे और सीधा इसका बहुत अच्छे से आंसर है वो 32 सेंटीमीटर पर सेकेंड आ जाएगा भाई। ओके, बढ़ाएंगे क्वेश्चन 34। आओ साहब, एक मकान की छत पर आंधी तूफान चल रहा है तो मकान की छत पर तूफान के कारण बल होगा। The gale blows over a house, the force due to gale on the roof is. Question ऐसा है देखो कि मान लो ये कोई मकान है, उसकी छत है ये, ये मान लो कोई अपने पास एक कमरा था और ये उसकी छत है। ओके, अब जब मान लो सामान्य वातावरण है तो अंदर तो हवा है, बाहर भी हवा है, तो मैं इसको ऐसे मान लूं कि अंदर का प्रेशर कितना पी नोट है, बाहर भी कितना पी नोट है, बात सही है। पर जैसे ही तूफान आता है, तूफान आने पर हवा इस तरह से चलती तो यूं हवा ऐसे फ्लो करती है, तो जो हवा पहले यहाँ पे शांत थी अब वो किसी वेग से गति करना शुरू कर देती है। यहाँ जब वायु का स्ट्रीमलाइन फ्लो होता है तो अब देखो यहाँ की तो गैस कैसी रेस्ट में है एयर, और यहाँ की एयर कैसी है मूव कर रही है। अपन जानते हैं बर्नौली थ्योरम के अनुसार जहां पे वेलोसिटी कम होती है वहां प्रेशर ज्यादा होता है, और जहां वेलोसिटी अधिक होती है वहां प्रेशर कम होता है। एक तो मैं यहां पूछूं आपसे वेलोसिटी v1, एक यहां पूछूं वेलोसिटी v2, तो, तो v2 का मान बड़ा, v1 तो है ही कितना जीरो, वो तो अंदर है भाई, है भी बहुत कम है। तो देखो यहां वेलोसिटी कम तो यहां का प्रेशर बड़ा है, ये पी नोट बड़ा है और ये पी आपका ना जो अब नया प्रेशर बन गया बाहर वो कैसा है, छोटा हो गया, यानी छत जो नहीं है। अब इसके नीचे प्रेशर मान लो तो पी नोट ही, ऊपर मान लो पी हो गया ये, पर ये प्रेशर कैसा अधिक ही कम है, तो अब अधिक से कम की तरफ, अधिक से कम की तरफ क्या लगता है, फोर्स लगता है, और वो फोर्स क्या, इन दोनों दाबांतर जो यहाँ पे इनका प्रेशर डिफरेंस है वो इनटू ए करेंगे तो वो आपका फोर्स है वो लग जाएगा, इतना फोर्स इसमें लगता है, इतना फोर्स लग जाता है। तो देखो कितना है, कैसा है, नीचे की ओर है कि ऊपर की तरफ, ऊपर की तरफ बल लगता है, और हमेशा ऊपर की तरफ ही लगना है ऐसे प्रश्नों में तो। ओके हाँ, तो क्वेश्चन देखिए 35, क्वेश्चन क्या है, a piece of gold has a cavity in it. Gold का कोई हमारे पास पीस उसमें कैविटी है, it weights 38.2 gram in air and 36.2 gram in water. तो पानी में उसका वेट है वो कम है और हवा में उसका वेट ज्यादा कम, कुछ कमी आ गई, बिल्कुल ठीक है। The volume of the cavity is in gold, तो उसमें कैविटी कितनी है उसका अमाउंट अपने को पूछा है। तो मान लो ये हमारे पास एक गोल्ड का पीस है, इस गोल्ड में एक छोटी सी कैविटी है, तो आप इसको ऐसे समझो कि ये जो जिसमें सबस्टांस, जिसमें गोल्ड है, सबस्टांस का जो जहां जहां जो भाग है ना उसका वॉल्यूम का वी मान रहा हूं, जो खाली भाग है वॉल्यूम उसको मैं कह रहा हूं वी सी, वी कैविटी। तो इससे एक तो वी अपन निकाल लें पहले, वी है कितना, वी है बच्चों रो, सॉरी वी कितना होगा, मास ऑफ गोल्ड और डेंसिटी ऑफ गोल्ड। मास कितना है, मास भी किसमें, हवा में उसका मास कितना, हवा में उसका वेट कितना है, तो दे रखा ग्राम में दे रखा है, वो है कितना बच्चों 38.2, और रो कितना है वो है हमारे पास 19.3। इसको आप सॉल्व करेंगे तो करीब करीब ये 1.98 सीसी आ जाएगा। बात क्लियर? यानी सबस्टांस का कितना वॉल्यूम है वो तो आपने फाइंड कर लिया सबस्टांस के मास से और उसकी डेंसिटी से डिवाइड करके। अब जो एक दे रखा एक्सपेरिमेंट कि अगर मैं इसको डुबो दूं, ध्यान सुनना इसको, कि अगर हम इसको डुबो दें किसमें, पानी के भीतर, तो पानी में डुबोने के पश्चात पानी में डुबोने के पश्चात इस ब्लॉक ने कितना वॉल्यूम हटाया? क्या इसने सबस्टांस का वॉल्यूम के बराबर हटाया क्या? नहीं। क्या ओनली उसने वीसी के बराबर वॉल्यूम हटाया क्या? नहीं। कितना? दोनों का सम, जो बाहर का टोटल जो आपको दिख रहा वॉल्यूम है वो तो कितना है, V plus VC है। अब सुनो कि इसके वेट में कमी कितनी आई, डुबोने से वेट में कमी कितनी आई, W माइनस का W डैश, ये है loss of weight, loss of weight जो बायोन्सी फोर्स के बराबर होता है। अब लॉस ऑफ वेट कितना है बच्चों, ये हमको दे रखा है, पर ग्राम में है, ओनली 38.6 ग्राम के रूप में है। तो आप इसको लिखोगे या जी से मल्टीप्लाई करते हैं तो कोई समस्या नहीं है। देखो घटा दो उसको ना, तो कितना है दो जी कर दूं उसको, बराबर बायोन्सी फोर्स कितना है, रो वाटर इनटू वॉल्यूम कितना बच्चों, V plus V C, ध्यान दो अच्छे से, V plus V C into कितना देखो वो है जी। अब कोई दिक्कत नहीं है, जी से जी तो पहले कैंसिल है, रो वाटर कितना सीजीएस में वन होता है, तो V plus V C कितना दो आ गया, V plus V C कितना दो, तो हमारे पास VC कितना आया दो माइनस कितना V, V कितना है वन पॉइंट नाइन एट, इसको सॉल्व करो तो ये आपका जीरो पॉइंट जीरो दो सीसी यानी सेंटीमीटर क्यूब, ये आपका प्रॉपर आंसर आएगा zero point zero two centimetre cube. Okay, हाँ, तो अब करते हैं अपन क्वेश्चन थर्टी सिक्स। देखो क्वेश्चन क्या कर रहा है कि three into ten to power four K G mass का कोई एरोप्लेन है जिसके पंखों का कुल दे रखा है अपने को एरिया इतना, तो कुछ ऊंचाई पर उड़ रहा है, तो उसके पंखों के ऊपरी व निचली सरफेस के मध्य दाबांतर कितना होगा, वो भी किसमें, किलो पास्कल में आपको बताना है। तो अभी अपन जो क्वेश्चन कर रहे थे कौन सा, जो एक छत थी उस पर कितना फोर्स लग रहा था, तो मान लो इस वाले क्वेश्चन में भी जैसे आपको पता है उसका जो पंख इस तरह से होते हैं, यूं देखो जो एरोप्लेन के पंख होते हैं वो इस तरह से होते हैं ना, हाइट बहुत कम है, नीचे की कर्वेचर अधिक होती है, ऊपर की कर्वेचर कम होती है। अब इसमें जो मान लो इसका वेट एम है, टोटल मास एम है, तो इसमें नीचे फोर्स कौन सा एम जी है, वो किसको बैलेंस कर रहा है, जो प्रेशर डिफरेंस पैदा होता है ना उसका प्रेशर डिफरेंस इनटू ए। यानी जैसे ही आप इसको रन करेंगे तो जो दाबांतर जो वायु के अलग अलग होने से जो इस पे प्रेशर डिफरेंस क्रिएट होता है उससे इस पे ऊपर की तरफ लगता है एक फोर्स, वो कितना ये है, वो एम जी बैलेंस करता है। तो आपको तो पूछा क्या, देखो डेल्टा पी इंटू ए बराबर हमारे पास कौन सा एम जी है, तो डेल्टा पी मेरे पास कितना हुआ इसमें, यह है एम जी अपॉन कितना ए। ओके, एम कितना बच्चों तीन इंटू कितना दस की पावर चार इंटू कितना दस अपॉन एरिया कितना है बोलो एक सौ बीस। अब इसको सॉल्व कर दो करो सॉल्व, देखें, हटाओ इसको इससे और इसको हटा दूंगा इससे, कितना देखो फोर, तो हमारे पास इसका वैल्यू कितना आया देखो, अब ये बना कितना देखो, इसको ऐसे दस अपॉन कर दूंगा चार इंटू दस की पावर कितनी तीन, तो ये होगा दो पॉइंट पांच, तो दो पॉइंट पांच इंटू दस की पावर तीन किलो पास्कल हो गया, दो पॉइंट पांच किलो पास्कल। आंसर कौन सा है? फर्स्ट। ओके, बड़े क्वेश्चन थर्टी सेवन, यहां पूछा आपको श्यानता गुणांक की dimension, dimension of coefficient of viscosity. अच्छा, तो इसके लिए फॉर्मूला चाहिए, तो अपन जानते हैं कि विस्कोसिटी जो विस्कस फोर्स है ना एफ, वो होता है six pi eta R into V T. इससे अपन निकालते हैं ईटा। ओके, तो ईटा हमारे पास कितना है, फोर्स अपॉन सिक्स पाई तो आपका है डायमेंशन लेस, तो ओनली क्या रहा आर, और ये कौन सा वी टी। यस, एफ कितना देखो M one L one T minus का टू अपॉन कितना आर तो है एल वन और एल आपका टी माइनस वन, ये इससे कैंसिल ऊपर चला गया, तो आंसर आप कितना रहा M one L minus one T minus one, M one L minus और टी माइनस वन। ओके, बड़े क्वेश्चन थर्टी एट पे आ जाओ। इसमें आपसे पूछा है कि दो इस प्रकार की हमारे पास ड्रॉप्स हैं और वो मिलकर के एक कॉमन सरफेस बना रही हैं, ठीक है भाई। तो जो कॉमन सरफेस है इसकी है कितनी रेडियस are, तो इसका प्रेशर डिफरेंस और इसका पहले चेक कर लो कौन सा अधिक है। आप जानते हैं प्रेशर डिफरेंस पी जो ना डेल्टा पी जो होता है वो है फोर टी अपॉन are, किसका, किसी एयर बबल का, तो जिसका आर कम है उसका प्रेशर ज्यादा है, आर किसका कम है, are to कम है, तो इसका प्रेशर अधिक है, तो इसमें से मैं कर दूं कम, तो देखो four T upon R two minus कितना फोर टी अपॉन कितना आर वन बराबर कितना नई सरफेस का बन गया फोर टी अपॉन are, इसमें फोर टी उड़ा दो तो one upon R two minus one upon R one equal to हो गया वन अपॉन are. ये लो साहब। अब इसमें क्वेश्चन आते हैं ना, यहाँ ये ये फॉर्मूले तो है ना ठीक बना तो लिया आपने, पर एक बात समझा समझना इसमें कि क्वेश्चन दो तरह से आते हैं कि दो बबल थे ये, ये एक तो इस तरह से मिले कि एक कॉमन सरफेस बन गई उसकी पूछे रेडियस, या दोनों क्या करें कांस्टेंट टेम्परेचर पे मिल करके और एक नया बबल बना ले। इसकी रेडियस मान लो ए है, इसकी मान लो बी है, इसकी सी बन गई। जब दोनों मिल जाते हैं तो क्या होता है, और दोनों में कुछ डिफरेंस रहता है तो क्या होता है, दोनों के फॉर्मूले फिक्स है। इसका अपन निकालते हैं तो आर ये होता है आपका R one into R two upon R two minus का आर वन, जो भी बड़ा छोटा है ना उसका। देखो यहाँ पे दोनों एक होने की तरफ जा रहे थे परंतु एक हुए नहीं, अंतर है कुछ कुछ अंतर मतलब दोनों मिले नहीं, अंतर ये मिल चुके हैं, ये इनमें अंतर है तो यहाँ तो याद रखो अंतर है, ये डिफरेंस है। और इसका जो सी बनता है ना वो तो root A square plus B square यानी R one square plus R two square, ये दो फॉर्मूले अच्छे ध्यान रखने चाहिए और इसी पे प्रश्न आपके अक्सर पूछे जाते हैं।
मिल चुके एक बना लिए तो मिल चुके तो रूट में आगे दोनों, और वहां डिफरेंस है, डिफरेंस है। आइए साहब क्वेश्चन 39, इसमें है बर्फ का एक टुकड़ा पानी से भरे हुए एक पात्र में तैर रहा है। जब बर्फ पिघलती है तो पानी का तापमान 4 डिग्री से कितना एक हो जाता है, तो पानी का स्तर क्या होगा। अब एक तो आप जानते होंगे कि जब बर्फ पहले तैर रही है, बर्फ जब तैर रही है तो उसने क्या कर रखा, अपने वेट के बराबर पानी को उठा रखा है। जब पिघल जाती है तब भी उसने क्या करा, जितना उसे पानी बनता उतना बन गया, हटा रखा उतना ही बन गया। तो ध्यान देना, जब किसी भी वाटर की सरफेस पर आपने आइस ब्लॉक को रखा हुआ है तो जितना लेवल पहले होता है ना उतना ही लेवल बाद में होता है, पर आइस ब्लॉक होना चाहिए। पर आपने क्या करा कि आइस ब्लॉक पिघल तो गई, पर उसके साथ साथ पानी का तापमान है वो 4 से घट करके कितना 1 हो चुका। तो इसमें एक बात ध्यान रखो, पानी, तो पानी में क्या दिखता है आपको, देखो 4, पानी में क्या दिखता है, पानी में क्या दिखता है, ऐसे याद रखो, वो देखो 4, तो 4 देखो 4 ऐसे, तो पानी में क्या दिखता है 4। तो इससे एक ट्रिक ध्यान रखो सिंपल सी, कि पानी का फर्स्ट लेटर क्या 4 की आभास आपको दे रहा है। तो पानी में 4 डिग्री सेल्सियस पे क्या होता है, आर का मतलब रो, इसका होता है मैक्सिमम। ध्यान रखो 4 डिग्री पर पानी की डेंसिटी सबसे अधिक होती है। तो आपने अगर इसका ग्राफ वगैरह पढ़ा हो तो ध्यान दो, इसका 4 डिग्री सेल्सियस पे रो कैसा मैक्सिमम, तो रो बढ़ रहा है, और 4 डिग्री पे क्या होता है इसका मैक्सिमम। बट वॉल्यूम जो होता है ना बच्चों, वॉल्यूम जो इसका होता है ना, वॉल्यूम का ग्राफ होता है यूं। 4 डिग्री पे वॉल्यूम कैसा होता है, कम से कम। अब कैसे है देखो कि वॉल्यूम किस प्रकार से बदला है वो चेक करना है। तो 4 से आप 1 आ रहे हो, ये 4 डिग्री से आप 1 पे आ रहे हो तो वॉल्यूम कैसा घट गया ना, वॉल्यूम कम हो गया तो लेवल घट गया, इसलिए आपका आंसर कौन सा हुआ, सेकंड। ओके, तो क्वेश्चन आपका 40 इसमें है, ये क्वेश्चन बहुत प्यारा क्वेश्चन देखो, तीन चीजें इसमें, एक ऑयल, आइस और कौन सा वाटर है। आपको दिख रहा है तीन यहाँ पे अलग अलग पदार्थ हैं, उनकी डेंसिटी कैसी अलग अलग है, वो अपनी डेंसिटी के अनुसार खुद को बैलेंस किए हुए हैं। और अपन जानते हैं नीचे जाने के साथ डेंसिटी कैसी बढ़ती है, तो सबसे अधिक डेंसिटी किसकी और कम किसकी है, रो ऑयल सबसे कम है, रो आइस उससे अधिक है, और रो वाटर सबसे ज्यादा है। ये इस तरह का एक अरेंजमेंट है। अब देखो आइस जो नहीं, ध्यान सुनना कि जो आइस है, मान लो इसकी आइस का नीचे वाला भाग ये वाला, ये अगर पिघलता है, अगर ये इतना भाग पिघलता है तो इस जितना उसका खुद का ये दे रखा ना वॉल्यूम, इससे ज्यादा वॉल्यूम बनेगा। जब ज्यादा वॉल्यूम बनेगा तो जो एक्स्ट्रा आएगा उससे इसका लेवल बढ़ गया ना। ध्यान दो, क्योंकि डेंसिटी इसकी कैसी ज्यादा, इसकी डेंसिटी कम है, तो फैलेगा, फैलेगा तो इतना वॉल्यूम बना नया। इस नए वॉल्यूम को शिफ्ट करने के लिए क्या करेगा, वाटर का लेवल तो बढ़ गया ना, तो इंटरफेस तो ऊपर चली गई, परंतु देखो ऊपर वाले में, ऊपर तो ऑयल है, नीचे कौन सा आइस है, जब ये वाला भाग पिघलेगा तो इसके कंपेरेबल इसका वॉल्यूम कम होगा, कम होगा तो देखो इसको अपन ऐसे समझ लें कि अब उस इसके पिघलने के बाद जो इसका वॉल्यूम इसके सापेक्ष बनेगा वो कम बना, जब ये कम बनेगा तो जो खाली सा भाग दिख रहा है उतना इसमें एक वैक्यूम सा बन गया। इस वैक्यूम को पूरा करने के लिए ये लेवल नीचे गिरेगा, ये नीचे आएगा, तो कुल तो इसकी लेवल की आप बात करोगे वो तो घट रहा है, परंतु इंटरफेस कैसी बढ़ रही है। तो इस तरह से इसका आंसर आपको मिलेगा। तो देख लें आप इसमें कौन सा क्या कर रहा है, तो संयोजन के उभयनिष्ठ पृष्ठ तथा जो कॉमन पृष्ठ है वो क्या कर रहा है, कॉमन पृष्ठ तो बढ़ रहा है, वो तो कैसा बढ़ेगा, और बाद वाला कॉमन सरफेस तो कैसा बढ़ रहा है, वो तेल के उच्चतम पृष्ठ पर क्या प्रभाव पड़ेगा, वो नीचे गिर रहा है। तो आंसर आपका कौन सा आ गया, फर्स्ट। ओके, बहुत प्यारा प्रश्न है, देखना अच्छे से। क्वेश्चन 41, डी घनत्व की एक लकड़ी गेंद है और उसको कैपिटल स्मॉल डी डेंसिटी के वाटर में एच डेप्थ तक डुबोया गया है। जब गेंद को छोड़ा जाता है तो पानी की सतह से वह ऊंचाई जहां तक गेंद उछलती है होगी। बिल्कुल प्रश्न बहुत शानदार है। तो क्वेश्चन को देखें आप, ये मान लो कोई लिक्विड था, उस लिक्विड में हमने कैपिटल डी डेंसिटी की लकड़ी की गेंद, ये मान लो गेंद है, इसकी डेंसिटी कितनी है बच्चों, कैपिटल डी। डी घनत्व के पानी में ये जो है उसकी डेंसिटी कितनी है, छोटा डी। एच गहराई तक डूबी हुई है, इसकी गहराई कितनी है, ये यहां से यहां तक की स्मॉल एच। ओके, अब प्रश्न आपका ऐसा है कि इसको अपने छोड़ दिया, छोड़ने पर क्या करती, कितनी ऊपर जाएगी, हवा में और जाएगी। मान लो भाई आप देखो इसकी डेंसिटी अधिक है, डेंसिटी कम है, तो अभी इस पे नीचे फोर्स, नीचे फोर्स की बात करता हूं तो देखो भाई इस पे फोर्स कितना है, नीचे तो एम जी है, ऊपर फोर्स अभी कितना लग रहा है हाल फिलहाल एम डैश जी पर। ये एम डैश जी कब तक है, तो एम जी तो लिक्विड के अंदर भी है, लिक्विड के बाहर भी है, पर एम डैश जी सिर्फ और सिर्फ लिक्विड के अंदर है, बाहर होते ही नहीं होगा। तो सुनो, ये प्रश्न पूछ रहा है कि जब यहां से ये छोड़ेंगे इसको तो ऊपर आएगा, तो ये सरफेस से कितना ऊपर जाएगा, तो मान लो एक्स ऊपर गया और यहां आकर के अपने आप को स्टॉप कर रहा है, तो आपको एक्स निकालनी है। तो आप तो सीधे इसमें देखो कि इसको छोड़ा यहां पर, तब इसकी स्पीड जीरो थी, टॉप पे गया तब इसकी स्पीड कितनी जीरो थी, तो आप सीधे इसमें वर्क एनर्जी थ्योरम लगा दो।
जो तो काम करने की जरूरत ही नहीं है। और देखो यहाँ से यहाँ तो ग्रेविटेशन फोर्स है, पर यहाँ से यहाँ कौन सा फोर्स है, ओनली ध्यान कर लें आप कौन सा बायोन्सी फोर्स है। तो देखो पहले इसकी स्पीड कितनी, जीरो, बाद में कितनी स्पीड, जीरो। तो W यहाँ पर कौन सा, दो W है, एक W कौन सा है बाय ग्रेविटेशन फोर्स, एक है W कौन सा आपका बायोन्सी फोर्स, दो के बराबर कितना डेल्टा की, वो तो जीरो है। अब देखो ग्रेविटेशन फोर्स तो नीचे है, डिस्प्लेसमेंट का सा ऊपर है, तो मैं यहाँ पे आपसे पूछूं तो एम जी इंटू देखो एच प्लस एक्स, ये तो है माइनस का वर्क डन, और वो देखो फोर्स भी ऊपर है, डिस्प्लेसमेंट भी ऊपर है, यानी उसको मैं ऐसे कह दूं M dash into G, but उसका तो कहां तक है इन्वॉल्वमेंट, सिर्फ एच बराबर एच तक है, बराबर कितना, जीरो। अब इसको सॉल्व करना है, ये माइनस का है वो प्लस का है, देखो इसको ऐसे हटा दूं अब, और इसको हटा दूं, और यहां कर दूं बराबर, बराबर करते ही ये माइनस आपका खत्म, बस। अब सॉल्व करना है, ये जी से जी हटा दो, एम और एम डैश एम कितना, देखो ये है किसका मास है, उस बॉडी का, तो इसकी डेंसिटी क्या थी, capital D into volume into कितना एच प्लस एक्स बराबर ये छोटा डी इंटू वॉल्यूम, छोटा D into volume into H, और पूछा अपन से क्या एक्स है, तो इससे एक्स निकालनी है, तो कर दो इसको तो गुणा भाग आप, और वी से फिर वी को उड़ा दूं, तो इससे देखो ये capital D into H plus कितना कैपिटल डी इंटू कितना एक्स बराबर कितना डी इंटू एच, ये हम हमारे पास आंसर आ रहा है। अब इससे अपन निकालते हैं ये, तो इसको उधर ले जाऊंगा, तो कैपिटल डी इंटू एक्स बराबर ये है D into small H minus कितना कैपिटल डी इंटू एच, आपको निकालना था एक्स, हटाओ इसको, भाग दे दो, ये लो। अब इसमें देखो हमारे पास एच तो कॉमन आ गया, ये बचा हमारे पास इसमें कितना छोटा डी माइनस कितना कैपिटल डी अपॉन कितना कैपिटल डी। तो अब इससे आंसर आपका ये आया देखो कि h into D upon capital D minus का वन। बिल्कुल शानदार प्रश्न है, और वर्क कार्य ऊर्जा प्रमेय का शानदार एप्लीकेशन भी मान लो इसको आप। तो आंसर कितना देखो h D upon D minus one, ये लो सेकंड आंसर आ गया, कर लेंगे। ओके, क्वेश्चन है फोर्टी टू, क्या कर रहा है, पानी एक क्षैतिज नली में से होकर के धारा के प्रवाह से बह रहा है, नली में किसी बिंदु पर दाब कितना पी है, जहां प्रवाह का वेग कितना यू है, अन्य बिंदु जहां पर दाब कितना पी बाई टू है वहां प्रवाह का वेग कितना होगा, ये आपसे पूछा है। कोई इशू नहीं है, आपको लगानी है बर्नौली थ्योरम। पाइप कैसा है, हॉरिजॉन्टल, तो P1 plus कितना रो P one plus कितना half rho V one square बराबर कितना ये P टू प्लस कितना half rho V two square. बस आपको इतना उपयोग करना है। तो किसी बिंदु दाब P मान लो, इसको P मान लो मैं, वहां इसकी वेलोसिटी कितनी है U, okay, A बटा दो रो यू स्क्वायर बराबर। जो दूसरा पॉइंट है वहां कितना प्रेशर है P by two plus एक बटा दो रो इंटू कितना we to square. आपको वहां पर क्या पूछा है, वेलोसिटी पूछी है, जहां जहां दाब P by two है वहां उसका वेग कितना है, ये वेलोसिटी आपसे पूछ ली, कोई इश्यू नहीं है। अब इसको सोल्व कर लें अपन, तो इसको मैं यहां से इधर ले आऊं, इसको यहां से इधर लाता हूं, तो देखो हमारे पास वैल्यू क्या बन गई, ये P by two रह गया ना, और इसको उधर ले जाऊं, या जरूरत नहीं उसे जाने की। अब तो ये by one by two, one by two, one by two, तो सबका वन बाई टू मैं यहां से उड़ा दूं, तो यहां से क्या रहा देखो P plus यहां से कितना है only rho into U square बराबर कितना है देखो रो इंटू we to का स्क्वायर। तो we to का वैल्यू हमारे पास कितना आ रहा है, रो का इसमें भाग दे दो आप, तो P upon रो, देखो we to का मान हमारे पास अब आ गया P upon कितना रो प्लस कितना यू स्क्वायर, इसका रूट, बस P upon rho, P upon rho plus U square का रूट, फर्स्ट आंसर आ गया। ओके, बढ़िया क्वेश्चन था 43। इसमें पूछा है कि एक यू नलिका में द्रव एक समान तल में होता है जब नलिका विराम अवस्था में हो, यदि नलिका के दोनों भुजाओं का अनुप्रस्थ काट एक समान हो तो भुजाओं में द्रव स्तरों का अंतर स्मॉल एच क्या होगा जब निकाय को चित्र के अनुसार एक क्षैतिज त्वरण ए प्रदान किया जाता है। यानी ये पूरा सिस्टम है, इसमें लिक्विड भरा है पहले, तो इसको एस समझो पहले। ये मान लो अपने पास एक यूट्यूब थी और इसमें हमने बिल्कुल समान लेवल तक, बिल्कुल समान लेवल तक यहां तक अपने इसमें कोई लिक्विड भरा हुआ देखो ऐसे। पहले जब रेस्ट में है, जैसे इसको अपन ए एक्सेलरेशन से मूव करवाएंगे तो देखो ये वाली नली, ये वाली नली, इसमें कोई शूडो फोर्स अगर है तो भी बैलेंस के केस में, परंतु जो ये वाला भाग है ना, ये वाला भाग, इस वाले भाग में जो ये नीचे वाला भाग है, इस वाला भाग जो है ना, ये ये वाला भाग है, इस पे सूडो फोर्स लगता है। इसके सूडो फोर्स के कारण ही ये लिक्विड की जो लिम्ब है बुझा वो नीचे गिरेगी, ये वाली ऊपर गिरेगी। कितना जो इसका सूडो फोर्स उसको बैलेंस करेगा। तो सूडो फोर्स है कितना, देखो वो तो है m इंटू ए। ये m कौन सा, इस नीचे वाले भाग का मास है, m इंटू ए बराबर कितना, रो जी एच। जो सूडो फोर्स यहां लग रहा है वो इसका उतना mg होगा, यानी उसको मैं अगर इस तरह करूं तो बेटर रहेगा।
जो एक्स्ट्रा लिक्विड है ना उसका एम जी कर दूं। अब सुनो, जो एक्स्ट्रा लिक्विड चढ़ा उसका मास लिखना है तो एम इंटू ए, क्या मैं इसका क्रॉस सेक्शन मान लूं कितना ए, या कुछ दे रखा है अपने को इसमें अंतर तो ठीक है, एच आपको दे रखा है उसमें कोई दिक्कत नहीं है, तो इसका ए था तो इसकी लंबाई को मैं मान लूं या दे रखा है क्या भाई, चलो हाँ ये एल देखो कितना है, एल है, क्वेश्चन लिखा नहीं पर यहां दे रखा है, ये एल इसकी लेंथ है, तो एल इसकी लेंथ है तो एल इंटू बच्चों ए क्या इसका वॉल्यूम आ गया, तो जो इस पे जिसका मास है ना वो कितना हुआ देखो, वो है इसका रो इंटू इसका volume, that is L into A into ये आपका स्मॉल ए, थोड़ी गलती कर रहे हैं देखो आप, ये है ए, ये तो वॉल्यूम वाला इंटू स्मॉल ए बराबर, अब इसमें जो लिक्विड चढ़ेगा उसका मास कितना एम है, पर हाइट कितनी एच से चढ़ रहा है, तो उसका देखो डेंसिटी कितनी रो, तो उसका वॉल्यूम कितना हुआ एरिया इंटू उसकी हाइट एच इंटू बच्चों कितना जी, बस। अब इसको सॉल्व कर लो, तो इसको सॉल्व अपन करेंगे तो इसमें देखो ए से तो आपका ए कैंसिल, और पूछा अपन से एच है तो रो से रो भी कैंसिल, तो एच कितनी आई देखो L A upon G, L A upon G, ये इसका सेकंड आंसर हो गया देखो। और ऐसे प्रश्न आते हैं तो क्या करें, सिर्फ इस नीचे वाले पे कितना शूडो फोर्स लगता है, फिर इसमें कितना वेट एक्स्ट्रा चढ़ा है उसका एम जी बराबर कर दो, इतना करते आपका आंसर है वो मिल जाएगा। क्वेश्चन नंबर 44, आइए साहब, क्वेश्चन क्या है इसमें कि रक्त स्थानांतरित करने के लिए रक्तवाहिनी में सुई प्रवेश करवाई जाती है, जहां पर दाबांतर कितना इतना है, तो रक्त पात्र को कम से कम कितना ऊंचा रखा जाए कि रक्त वाहिनी में प्रवेश कर जाए। रक्त की डेंसिटी कितनी है हमारे पास 1.06 into ten to power three K G per metre cube. Question जो है 44 क्या कर रहा है, इतने प्रेशर को बैलेंस कर जाए, तो प्रेशर को बैलेंस करना है उसमें कोई खास बात नहीं है, तो डेल्टा पी बराबर कितना rho G H, delta P बराबर रो जी एच, बस। तो देखो कितना ऊपर रखना है इसको, तो एच बराबर ये है डेल्टा पी अपॉन कितना रो जी। डेल्टा पी आपको दे रखा है कितना है दो सौ दो हजार पास्कल यानी newton per metre square upon rho, ये आपको दे रखा है वन पॉइंट जीरो सिक्स इंटू कितना दस की पावर तीन इंटू कितना दस। ये लो भाई, अब इसको सॉल्व करना अपने को, दस की पावर तीन से कैंसिल, तो अब वैल्यू है कितनी, दो अपॉन कितना, दस पॉइंट छह, दो अपॉन दस पॉइंट छह। अब इसको सोल्व आप करेंगे तो इसका आंसर जो है फोर्टी फोर, फोर्टी फोर का वन। अगर मान दस होता ना तो पॉइंट दो आता, कुछ बड़ा है तो कुछ कम आ गया, बिल्कुल ठीक है, तो फर्स्ट इसका आंसर आ गया, कोई समस्या नहीं है। अब अपन आते हैं इसके लास्ट क्वेश्चन में 45, और 45 क्या कर रहा है देखो कि ताप के बढ़ने से स्पर्श कोण कैसा होता है, ताप के बढ़ने से स्पर्श कोण, तो स्पर्श कोण जो होता है ना, स्पर्श कोण बच्चों, स्पर्श कोण जो है वो पृष्ठ तनाव Surface Tension है उसके प्रोपोर्शनल है, और Surface Tension जो है वो विस्कस जो आपका कोहेसिव फोर्स या आसंजक बल या आप बोलते हैं इंटर मॉलिक्यूलर जो फोर्स आपका है ना, कोहेसिव फोर्स, कोहेसिव फोर्स उसके प्रोपोर्शनल है। और बच्चों ये क्या होता है, वन अपॉन आर की पावर सेवन पे डिपेंड करता है। और जब अपन ताप को बढ़ाएंगे, ध्यान सुने भाई, जब ताप को अपन बढ़ाते हैं तो ताप के बढ़ने से जब टेम्परेचर को आपने इंक्रीज किया तो आर क्या हुआ इंक्रीज, और आर के बढ़ने से सब कुछ घट गए तो स्पर्श कोण भी क्या हो जाता है, घट जाता है। समझे? तो यहां अपन ने जो विस्कोसिटी वगैरह कुछ डिस्कस किया, कुछ अपना टर्मिनल स्पीड थी वो, ब्लॉक किस प्रकार से तैरते हैं, फ्लोटिंग केस, बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन थे जो कि आपने देखे होंगे कि NEET में अक्सर इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, तो हम लोग जैसे फिजिक्स का पंच सेवन, एट्थ और नाइन्थ, ये तीन पार्ट जो 40 आवर्स का एक हिस्सा है वो अपन डिस्कस किया है। इस प्रकार की और बहुत सारा पोर्शन बाकी है, वो भी आप लोग पढ़ेंगे। पर निश्चित मानिए आप, अगर आप ये जो 40 आवर का रिवाइज NEET का जो पैकेज है, यदि इसको ढंग से आप इसके कॉन्सेप्ट के साथ पढ़ लेते हो ना, तो मान के चलो आपका फिजिक्स का बहुत सा पोर्शन आप कवर कर चुके हो और फिर बेहतर आप NEET 2020 में कर पाओगे। तो प्लेयर्स ऑफ 2020, आप खूब मेहनत करें, घर पे रहें, जम के पढ़ाई करें और NEET 2020 में शानदार रिजल्ट दें। और बॉस जो चाह रहे हैं ना, वो आप उनको दें रिजल्ट। उनकी एक बहुत अच्छी डिमांड आप लोगों से, तो पूरा करें, उनको खुशी होगी, हमें खुशी होगी, CLC परिवार खुशी होगी। Thank you all of you.